इंटरव्यू आपको देखने को मिला, जो एनवीएस में रैंक वन लेकर के आए हैं विनायक, हमारे एक लर्नर। तो वो इंटरव्यू होपफुली आपने देख लिया होगा। कल एक व्लॉग, नई गाड़ी का आठ महीने से कोई व्लॉग नहीं आया, वो आपको हिमांशी सिंह चैनल पर देखने को मिलेगा दोपहर में बारह बजे। चलिए खैर, ये तो रही एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपके लिए। अब इसके बाद क्या है, इसके बाद सिर्फ एक सेशन बचेगा आपका एनसीएफ और एनईपी का, जो हम मंडे को करेंगे। कल छुट्टी रखेंगे, संडे वार्ता हो सकती है और प्रॉबेबली ना भी हो, दोनों ही बातें। तो पढ़ाई तो लेकिन कल नहीं होने वाली है। तो थर्टी क्वेश्चंस करते हैं फटाफट से, पोल में आप जवाब देंगे as usual. Question number one है, a problem solving procedure in which a prescribed step by step, focus कीजिएगा, step by step method should be followed is a और एन। मतलब क्या है, वह कौन सी समस्या समाधान की प्रक्रिया है या तरीका है प्रॉब्लम सॉल्विंग का जिसमें हम चरण दर चरण विधि का अनुसरण करते हैं। चरण दर चरण किसको बोल रहे हैं हम यहाँ पे, जिसमें step by step procedure follow किया जाएगा। स्टेप बाय स्टेप के लिए सबसे अच्छा तरीका है याद रखने का कि आप मैथ्स के फॉर्मूले के बारे में सोचें कि आपके सामने कोई भी मैथ्स की प्रॉब्लम आई है, आपके पास एक स्पेसिफिक फॉर्मूला है, वो आपको वहां लगा देना है और आंसर आपको मिल जाएगा। या फिर अगर हम बात करते हैं किस चीज की, अगर हम बात करते हैं कोई भी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस की जिसमें step by step process follow होती है, स्टेप्स फॉलो होते हैं प्रॉब्लम को सॉल्व करने के, तो वो एल्गोरिथम की तरफ जाएगा आंसर। किसकी तरफ जाएगा? एल्गोरिथम। 35% लोग जो है ए ऑप्शन दे रहे हैं। रट्टे नहीं लगाने हैं क्वेश्चंस के, नहीं तो यही स्थिति होगी फिर, है ना। 32% लोग, इसका सबने गलत जवाब दिया। मुझे लग रहा था इतना आसान क्वेश्चन मैं करा क्यों रही हूँ, फर्स्ट क्वेश्चन ही इतना ईजी है, बट आपने, आप धाराशाही हो गए इस पे, मतलब आपने डी 37% लोग अब जाकर के कहने लग गए, अदरवाइज सबने गलत उत्तर दिया इसके। देखो स्टेप बाय स्टेप, कल भी मैंने बात की थी एल्गोरिथम के बारे में कि कोई एल्जेब्रिक इक्वेशन है तो उस केस में आप क्या करते हैं, आपको पता है भाई ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला यहाँ लगाना है, कोई क्वेश्चन सॉल्व करना है तो आप स्टेप बाय स्टेप सॉल्व कर देंगे उसको, एक एल्गोरिथम एक फॉर्मूला लगा करके, स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन लगा करके। ट्रायल एंड एरर को लेके आप में बहुत उत्सुकता है, मतलब मैं देख रही हूँ पच्चीस परसेंट लोग ट्रायल एंड एरर को स्टेप बाय स्टेप मान रहे हैं। ट्रायल एंड एरर कभी भी स्टेप बाय स्टेप नहीं हो सकता और ट्रायल एंड एरर कोई दुनिया का सर्वश्रेष्ठ तरीका नहीं है प्रॉब्लम सॉल्व करने का। वन ऑफ द वेज है और बहुत ही हल्की फुल्की समस्याओं के लिए ट्रायल एंड एरर यूज होता है। कोई बहुत बड़ी समस्या अगर आपको सॉल्व करनी है या क्रिएटिवली किसी चीज को जिसमें ज्यादा दिमाग का इस्तेमाल होगा, उसमें कभी भी ट्रायल एंड एरर लगा हुआ नहीं मिलेगा, क्योंकि ट्रायल एंड एरर बेसिक चीजों में काम आता है प्रॉब्लम सॉल्विंग के, और यहाँ पे कोई स्टेप हो ही नहीं सकता। ट्रायल एंड एरर क्या है, फोन हैंग हो गया भाई, कोशिश कर रहे हैं टच करने की, चल जाए चल जाए, कुछ नहीं तो ऑफ कर देंगे, रीसेट कर देंगे। ये ट्रायल एंड एरर है कि क्या पता ऑफ करके ऑन करें तो ठीक हो जाए। मैंने नई कार ली, पहले ही दिन दिक्कत आ गई, एक्सेलरेट नहीं हो रही है, मैंने क्या किया, इग्निशन ऑफ कर दिया। हम सभी यही करते हैं ना, तो ये ट्रायल एंड एरर का हिस्सा है कि क्या पता चल जाए। आप प्रयास करते हैं, फेल होते हैं, फिर से प्रयास करते हैं। तो ट्रायल एंड एरर कोई सर्वश्रेष्ठ तरीका नहीं माना जाता, बट हाँ एक तरीका है प्रॉब्लम सॉल्विंग का, एक ठीक तरीका है। सब जगह पे इसमें कुछ स्टेप्स होते ही नहीं है कि पहले ये करना है, फिर ये करना है, फिर ये करना है। ट्रायल एंड एरर तो आपने किसी चीज को ट्राई किया, प्रयास किया, त्रुटि हुई, फिर से प्रयास किया, तो यहां पे स्टेप्स नहीं होते ट्रायल एंड एरर में, है ना। क्रिएटिवली ये प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं करता।
देखिएगा, अगर हम बात करते हैं एनालॉजी की, तो एनालॉजी होती है सिमिलर तरह की प्रॉब्लम्स आपने पहले सॉल्व की हुई हैं तो वही तरीका आप किसी और प्रॉब्लम में भी लगा देते हैं जो उस तरह की होती है। जबकि यहाँ पे ऐसा नहीं कहा गया कि प्रीवियसली किसी सेम तरह की प्रॉब्लम सॉल्व हुई है, यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप की बात हुई है। ह्यूरिस्टिक्स क्या होते हैं? फंडे होते हैं। कल भी बात हुई थी, ये रिमोट काम नहीं कर रहा, आपने ये अपना फंडा है जो बहुत बार आप आजमा चुके हैं कि ठीक है यार करके देखते हैं हो जाएगा, जिसमें हल्का सा ट्रायल एंड एरर भी शामिल हो गया। तो ये एल्गोरिथम इसका सही उत्तर है कलन विधि, जिसको हम कहते हैं स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन होता है कलन विधि में, कि ये इसका प्रोसीजर है अगर किसी काम को करना है तो, है ना। क्वेश्चन नंबर टू देखिए एक बार, ये क्या कहता है क्वेश्चन नंबर टू, जवाब दीजिएगा फटाफट से। नहीं, कोई छूट नहीं मिलती है रचना, थॉर्नडाइक की थियरी है ट्रायल एंड एरर, बिल्कुल। अभी अभिलाषा हमने इस पे चर्चा भी की हुई है, हालांकि ctet में नहीं पूछा जाता ट्रायल एंड एरर, इसीलिए हम पढ़ भी नहीं रहे हैं, है ना। लेकिन जब हम गेस्टाल्ट पढ़ते हैं, याद होगा आपको, गेस्टाल्ट पढ़ते हैं तो वो ट्रायल एंड एरर के एक और लेवल आगे है। ट्रायल एंड एरर क्या है, कुछ समस्याओं में, बहुत सारी समस्याओं में काम आ जाता है, लेकिन अगर आपको अपने दिमाग की ज्यादा प्रोसेसेस इस्तेमाल करनी है तो आप कॉग्निटिव डेवलपमेंट की तरफ जाते हैं या कॉग्निटिव थियरीज की तरफ जाते हैं या गेस्टाल्ट वादियों की तरफ जाते हैं, जहां क्रिएटिव सॉल्यूशन आता है कुछ दिमाग में, है ना। क्योंकि हर चीज के लिए आप सौ बार गलत अटेम्प्ट करेंगे तब सही पहुंचेंगे, तो किसी किसी काम में तो जीवन लग जाएगा। तो ये एक बात हुई। बहुत सारी चीजें हम जीवन में ट्रायल एंड एरर से सीखते हैं, लेकिन ये कोई सर्वश्रेष्ठ तरीका नहीं है। क्वेश्चन नंबर टू है अजर्शन की अगर हम बात करें अभिकथन की, तो इसलिए मैं भारी भारी शब्द इस्तेमाल करने से बच रही हूँ कि आप गेस्टाल्ट की बात नहीं करें, आप कॉग्निटिविज्म की बात यहाँ नहीं करें, आप थॉर्नडाइक की भी बात बहुत हद तक ना ही करें, क्योंकि उसकी जरूरत नहीं है आपको, ctet में आपके काम करनी है। बस इतना पता होना चाहिए ट्रायल एंड एरर नाम से ट्राई करना और गलती होना, गलती होना फिर से ट्राई करना, यही है ट्रायल एंड एरर। एक समय के बाद गलतियां कम हो जाती हैं और कई बार आपको सक्सेस मिल जाती है। ए ऑप्शन 68% लोग कह रहे हैं। कथन क्या है, schools should consider and cater to the emotional side of learning, यानी जो स्कूल हैं, विद्यालय हैं, विद्यालयों को सीखने की प्रक्रिया में भावनात्मक पहलू को ध्यान में रखना और पोषित करना चाहिए। मतलब जो लर्निंग की प्रोसेस है उसमें इमोशंस भी बच्चे के इन्वॉल्व होने चाहिए कि उसको मजा भी आए सीखने में, वो डर के मारे ना सीख रहा हो। तो इमोशंस जो है वो लर्निंग के प्रोसेस में रोल प्ले करते हैं, बिल्कुल सही बात है। कॉग्निशन एंड इमोशन जो एक टॉपिक है जिसपे हमने चर्चा की थी कल भी, एकदम ट्रू है ये बात। भाई अगर बच्चों को बुखार है या फिर वो मन से अच्छा महसूस नहीं कर रहा, कोई घटना घट गई है जीवन में, है ना, घर पे आज लड़ाई देख के आया है, मम्मी ने पीट दिया था, तो इमोशनली ठीक फील नहीं कर रहा, तो चीजें समझ में भी, समझने में भी उसको दिक्कत होती है। रीजन क्या है इस बात का? रीजन है emotions are inseparable from cognition, यानी भावनाएं संज्ञान से पृथक नहीं है। हमारा जो कॉग्निशन है, रोबोट्स थोड़ी है हम कि भाई आपने एक कोड डाल दिया है और उसी तरह से काम करता रहेगा, बाहर बारिश हो, तूफान हो, दर्द हो, परेशानी हो, कुछ भी हो, नहीं। इमोशंस जो हैं वो इनसेपरेबल हैं, पृथक नहीं है किससे, संज्ञान से। मतलब हमारे जो भी दिमाग की प्रोसेसेस हैं उसमें इमोशंस का भी रोल होता है, है ना, कि आपकी thinking, reasoning, problem solving, decision making, जितने भी काम दिमाग से होते हैं, इमोशंस उन पे प्रभाव डालते हैं। यदि आप अच्छा महसूस कर रहे हैं तो आपका दिमाग भी अच्छे से काम करता है।
है ना। तो ये क्या हुआ, ये भी बात एकदम ट्रू है कि सेपरेबल नहीं है। सेपरेबल किसकी भाषा में है? एक ही व्यक्ति है जो कहते हैं इंडिपेंडेंट है, वो है ज़ेजोंक, ठीक। तो A option is the right answer कि दोनों ही बातें एकदम सही हैं, both A and R are true. तो आज तो आप इसको एक टेस्ट की तरह भी ले सकते हैं। उसका रीजन है कि कल हमने थर्टी क्वेश्चंस को बहुत डिटेल में डिस्कस किया था इस टॉपिक के। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा एक बार, ये क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, which of the following factor leads to intrinsic motivation to learn. आंतरिक अभिप्रेरणा के बारे में कौन सी एक बात सही है, ये पूछा है हमसे। हम्म, नेहा अग्रवाल कह रही हैं आप कभी सूट क्यों नहीं पहन के आती? नेहा पढ़ लो, पेपर आ रहा है साठ दिन में, रोज कितने घंटे काम करना होता है आपको आइडिया भी नहीं है। अब मैं यहाँ सजने संवरने पर समय लगाऊं या पढ़ाने पर ध्यान दूं? देखो एक बार क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा कारक अधिगम, अधिगम हेतु आंतरिक अभिप्रेरणा को संचालित करता है, अग्रता प्रदान करता है? बताइए एक बार। 89% लोग कह रहे हैं इंटरेस्ट। इंटरेस्ट मतलब रुचि, यानी इंट्रिंसिक मोटिवेशन क्या है? इंटरनल मोटिवेशन, जो अंदर से बाहर पॉजिटिव मान रहे हैं, जिसका रीजन बाहर नहीं होगा, जिसका रीजन व्यक्ति के अंदर होगा। आप अंदर से मोटिवेटेड हैं, आपके साथ सीखने में मजा आ रहा है तो आप आंतरिक रूप से मोटिवेटेड हैं। रिवॉर्ड क्या है? एक्सटर्नल रीजन है, तो मोटिवेशन भी कैसी होगी? एक्सटर्नल होगी, बाहरी अभिप्रेरणा हो गई। पनिशमेंट भी क्या है? एक्सटर्नल रीजन है, इसका भी डर से भी अगर आप सीख रहे हैं तो भी एक्सटर्नल हो गई मोटिवेशन। प्रेज भी क्या है? आज आपका मन कर रहा है मेरी तारीफ करने का, कल नहीं करेगा तो मैं काम करना बंद कर दूं? नहीं, तो क्या होगा ये? एक्सटर्नल। प्रेज भी क्या है? एक्सटर्नल है, ठीक है, एक अच्छा मतलब फैक्टर है, ठीक है, आपको अच्छा लगता है कोई आपकी तारीफ करे, हर इंसान को अच्छा लगता है, बट ये एक्सटर्नल रीजन हो गया किसी काम को करने का। रुचि, अगर मेरा इंटरेस्ट है किसी काम में तो मैं करूंगी ना वो चीज। तो अगर बच्चे का इंटरेस्ट है लर्निंग में तो वो आंतरिक रूप से अभिप्रेरित होगा, जिसको इंटरनल मोटिवेशन या इंट्रिंसिक मोटिवेशन कहते हैं, जिसका रीजन बाहर नहीं मिलेगा आपको, रीजन अपने अंदर मिल जाएगा। तो अगर किसी काम में रुचि है तो उसके ना पैसे मिले ना नंबर मिले उसमें, फिर भी आपको अगर मान लीजिए पढ़ने में रुचि है तो आप किताबें पढ़ते रहेंगे, कोई आपको पैसे थोड़ी दे रहा है किताब पढ़ने के। तो रुचि मतलब इंटरेस्ट जरूरी है, ठीक है। कोई बात नहीं, पहन लेंगे यार सूट, टेंशन क्यों ले रहे हो, कोई बात नहीं, आ जाओ, जब समय मिलता है तब कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, which of the following is likely to become a barrier for learning, यानी निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम के लिए बाधक बन सकता है, यानी बाधा कौन सा बनेगा, ये बताइए फटाफट से। कौन है ये गुड एंड आई? ये लाल वाले इमोजी कैसे बना रहे हो भाई? हाँ देखिए, कोई कह रहा है कि मॉडरेट क्वेश्चंस लेके आइए, ये इजी है। मुझे हंसी आती है इस तरह की बातें सुन के। अगर सिर्फ डिफिकल्ट क्वेश्चन कराने हैं तो बहुत इजीली कराए जा सकते हैं, मॉडरेट भी छोड़ो, सीधा डिफिकल्ट करेंगे। इसी को मॉडरेट कहते हैं ctet की भाषा में। दस क्वेश्चन इसी तरह के हर बार आते हैं, आए हुए हैं, है ना। तो जब हमें पता है कि लेवल ctet भी सेट करके रखता है, ऐसा नहीं अपनी तरफ से हम मुश्किल क्वेश्चन नहीं जबरदस्ती डाल देंगे जो टॉपिक ही ईजी है उसमें, उसका कोई पॉइंट नहीं है फिर। और जब हम सिक्सटी क्वेश्चंस कर रहे हैं तो ऑलमोस्ट हर तरह के क्वेश्चन जो भी आए हुए हैं ऑनलाइन एग्जाम में वो सारे कवर हो जाते हैं, ठीक है ना। ये अपनी तरफ से थोड़ी बनाए हुए क्वेश्चन पेपर में आए हैं।
देखिए which of the following is likely to become, एक हार्ड सेट करेंगे तब आपको एक बार मतलब कर लेंगे उसकी प्रैक्टिस, डोंट वरी, बट जितना जरूरी है, जैसा पेपर का लेवल है उसी तरह से करने का फायदा है किसी चीज को, अदरवाइज टाइम वेस्ट है वो उसका कोई। अब जैसे हम थॉर्नडाइक पढ़ते रहे यहाँ बैठ के, हम गेस्टाल्ट पढ़ते रहे यहाँ बैठ के, पैवलव भी पढ़ लें हम, है ना, सारे थियरिस्ट को पढ़ लेते हैं जो हम बाकी एग्जाम्स के लिए पढ़ते हैं, उसका फायदा होगा कुछ नहीं होगा। तो वही सेम बात है कि लेवल सेट रहता है पेपर में। फ्लेक्सिबल करिकुलम यानी बैरियर कौन बनेगा लर्निंग में, अधिगम में बाधक कौन बनेगा। फ्लेक्सिबल करिकुलम कभी भी बाधक नहीं बनता, रिजिड करिकुलम बनेगा। तो ये तो बात गलत हो गई। मल्टीपल सेंसरी अप्रोच, जितने ज्यादा सेंसेस इन्वॉल्व होंगे उतना बेहतर सीखेगा बच्चा। ये क्या है, ये भी रुकावट नहीं बनेगा, हेल्पफुल होगा। Same ability grouping of students, ये बात एकदम रुकावट बनेगी कि सारे बच्चे जो हैं वो सेम एबिलिटी के हैं, विद्यार्थियों का एक समान योग्यता के आधार पर समूहीकरण, यानी जो बच्चे 50% लाते हैं उनको एक ग्रुप में डाल दिया, जो बच्चे 90% लाते हैं उनको एक ग्रुप में डाल दिया, जबकि मिक्स्ड एबिलिटी ग्रुपिंग करनी चाहिए यदि एबिलिटी ग्रुपिंग करनी भी पड़े तो, ठीक है ना। कंस्ट्रक्टिविस्ट पेडागॉजी बाय टीचर, रचनावादी पेडागॉजी, ये तीनों पॉजिटिव हैं, एक नेगेटिव है, जो नेगेटिव है वही सही है। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, ये क्या कहता है भाई क्वेश्चन नंबर 5। अगर हम बात करें the broad perspective of schools and specially teachers to understand failure of students should be that, मतलब स्कूलों और विशेष रूप से शिक्षकों को छात्रों की विफलता को किस तरह समझना चाहिए। यानी बच्चे यदि फेल हो रहे हैं, ये टॉपिक है अपने आप में, है ना, कि एरर्स जो हैं, बच्चे की गलतियाँ हैं या फेलियर है, लर्निंग है, उसको कैसे लिया जाए। तो बच्चे यदि फेल हो रहे हैं तो उसको कैसे देखें। हाँ करेंगे रजनी थार गिफ्ट, कोई बात नहीं, नाम ले लिया शिवांगी। मैम प्लीज बताइए कि नोटिफिकेशन क्यों नहीं आता है, 3 दिन से मैं लेट हो जाती हूँ। पता नहीं श्री शिव हो जाता है, यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल्स हैं, बहुत सारे आप लोग भी हैं खुद में, तो हो सकता है मिस हो जाता हो। बेल आइकॉन देख लो मैम, जो आपको सही लगे वही कराइए, जो हम लोगों के लिए के हित में हो। तो निशा वही बात है, अगर हम अच्छे से जितने भी टॉपिक्स एक एक करके कराए जा रहे हैं, 30 में से एक भी नंबर कम नहीं आ सकता अगर आप समझ लें चीजों को, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया जिसको, काम खत्म। सी ऑप्शन कह रहे हैं the broad perspective of schools and specially teachers to understand failure, बच्चों की फेलियर को यानी विफलता को समझने का तरीका या कैसे समझेंगे। Reflect poorly on the students academic capabilities, यानी छात्रों की कमजोर शैक्षणिक क्षमताओं का प्रतिबिंबन है कि वो कमजोर हैं इसलिए फेल हो रहे हैं, नहीं। Reflects poorly on the teachers ability, teacher की एबिलिटी में कम है, कमी है तो सीधा टीचर पे भी नहीं आएँगे। इज अ सिस्टमैटिक इशू, बिल्कुल जब बच्चा फेल होता है तो सिस्टम फेल होता है, जो पूरी व्यवस्था है उसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ फॉल्ट है यदि ज्यादा बच्चे फेल हो रहे हैं तो। तो एक व्यवस्थागत मुद्दा जिसमें स्कूल को शिक्षण प्रणालियों पर प्रतिबिंबन करने की आवश्यकता है कि जो स्कूल का सिस्टम है कहीं उसमें तो पूरे सिस्टम में ही तो प्रॉब्लम नहीं है। अब वो टीचिंग मेथड्स में भी हो सकती है सिस्टम के अंदर प्रॉब्लम, वो किसी और एंड पे भी हो सकती है, लेकिन आपको पूरे सिस्टम को रिफ्लेक्ट करने की जरूरत है अपने ऊपर। एक इशू है जो कि कम्युनिटीज की वजह से जो बच्चे पुअर इकोनॉमिक कंडीशन से आते हैं वो नहीं सीख सकते, तो फिर तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम कभी डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम नहीं बनते यदि पुअर बैकग्राउंड के बच्चे अच्छा नहीं करते तो। तो इसमें सी ही ऑप्शन सही है कि एक सिस्टमेटिक प्रॉब्लम है जिसपे रिफ्लेक्ट करने की जरूरत है। यदि बच्चे फेल हो रहे हैं तो हमें सिस्टम को देखना है, सिस्टम फेल हो रहा है कहीं ना कहीं, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, children from naive theories, alternative conceptions, या मैं कहूँ wrong theories for alternative conceptions, because बच्चे सहज सहज सिद्धांत या वैकल्पिक अवधारणाएं बनाते हैं क्योंकि, यानी नाइव थियरीज क्यों कंस्ट्रक्ट करते हैं बच्चे या ऑल्टरनेटिव कॉन्सेप्शंस क्यों कंस्ट्रक्ट करते हैं। Their thinking is much inferior to adults. हमने बात की थी पियाजे, जो भी आपने बाकी थियरीज में पढ़ा है वो सब इस दस नंबर में आपको अप्लाई कर देना है, इसलिए दस नंबर आपको आसान लगेंगे क्योंकि जो भी आपने इससे पहले पढ़ा है वो सारी पेडागॉजी का निचोड़ है ये दस नंबर, ठीक है ना। तो बच्चों की जो थिंकिंग है वो इंफीरियर है, ऐसा तो पियाजे पहले ही मना कर देते हैं, भाई बच्चों की थिंकिंग डिफरेंट होती है अडल्ट से, लेकिन अमाउंट तो सेम रहता है, सेम मात्रा में वो सोचते हैं, बस प्रकार अलग है, तो इंफीरियर नहीं है, डिफरेंट है, है ना। बच्चों की जो थिंकिंग है वो ऐसा नहीं कि आप अडल्ट हैं तो आप बड़े हैं तो आप जो सोच रहे हैं वो सुपीरियर हो गया, वो बहुत उच्च स्तर का हो गया, बाकी बच्चे जो हैं वो निम्न स्तर के हो गए, तो काफी निम्न स्तर की होती है उनकी सोच, ऐसा कहना गलत है। दे आर ब्लैंक स्लेट, ये व्यवहारवाद मानता है और हमारी पूरी जो ctet की तैयारी आज का जो सिस्टम चल रहा है वो कंस्ट्रक्टिविज्म रचनावाद पे चल रहा है, जिसमें हम बच्चे को एक्टिव रखने की बात करते हैं, उसको ब्लैंक स्लेट नहीं कह देते जो जॉन लॉक ने कहा था सत्रहवीं शताब्दी में कि बच्चा तो टेबुला रासा है, ब्लैंक स्लेट है, कुछ भी लिख दो, ये नहीं होगा। बच्चे को एक्टिव बिल्डर ऑफ नॉलेज या लिटिल साइंटिस्ट मान रहे हैं हम आज के समय में। They are thinking beings who are constructing knowledge by interacting with the world, यानी वे सोच वाले प्राणी हैं जिनमें थिंकिंग प्रोसेस चलती है, वो थिंकिंग बीइंग्स हैं जो सोच पाते हैं और नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करते हैं, दुनिया के साथ इंटरेक्ट करके, बातचीत करके ज्ञान का निर्माण करते हैं, यानी एक्टिवली नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करते हैं सक्रिय रूप से। बिल्कुल सही उत्तर है। देयर थिंकिंग इज इलॉजिकल, बच्चे की थिंकिंग को इलॉजिकल या इरेशनल नहीं कहेंगे। नाइव थियरीज ऐसे ऑल्टरनेटिव कॉन्सेप्शंस किस वजह से बिल्ड होते हैं कि बच्चे का अनुभव ऐसा रहा है कि उसने कभी रंगहीन पानी के बारे में ज्यादा नहीं सोच पाया, जबकि रंग वाला पानी उसको बहुत इंटर, इंटरेस्टेड वो उसमें रहा, या फिर उसको बहुत ही आ, क्या कहे इंटरेस्टिंग लगता रहा या इंटरेक्टिव लगता रहा, मतलब उसके लिए वो चीज ज्यादा महत्वपूर्ण लगती रही, उसका ध्यान जो है सारा अटेंशन जो है वो उस तरफ जाता रहा कि भाई अलग अलग रंग होते हैं पानी के, या मैं जाता हूं तो मेरे साथ पेड़ भी चलते हैं, तो वो उसके अनुभव के बेसिस पे कंस्ट्रक्ट होती हैं। ऐसा नहीं है कि बच्चे में कोई दिक्कत है, ये नेचुरल है ऐसा होना। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा, स्पीड बढ़ाते हैं, don't worry. Question number seven क्या कहता है, when a student is stuck on one way of representing a problem it is called, यानी जब कोई विद्यार्थी किसी समस्या को एक ही तरीके से निरूपित करने पर अटक जाता है, यानी एक ही तरीका है किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का। इस पे हमने चर्चा कल भी की थी। अच्छा, डी प्लस बी का बैच के बारे में जो लोग पूछ रहे थे, छब्बीस तारीख से एडमिशन आपके करियर विल पे शुरू हो जाएंगे, ये मुझे याद आ गया, और आप जाकर के एनरोल कर सकते हैं। शुरुआत में जो है फी भी डिस्काउंटेड होती है। हाँ ठीक है जी, चले आगे बढ़ें। हाँ क्लास डिस्टर्ब होती है, फालतू कमेंट्स ना लो। ठीक है शालिनी, आज कुछ ज़्यादा फालतू कमेंट्स दिख रहे हैं, सही कह रहे हो। ऐसा कब कहा सुरभि? देखिए बी ऑप्शन अगर हम बात करते हैं, जब कोई विद्यार्थी किसी समस्या को एक ही तरीके से निरूपित करने पर अटक जाता है कि किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का एक ही ढंग है, कुछ भी पूछा है ट्रायल एंड एरर लगा दो बस, नहीं तो ये क्या कहलाती है? फंक्शनल फिक्सनेस कहलाती है। एक नंबर का सवाल, कार्यात्मक स्थिरता कहलाती है। बी ऑप्शन फिक्स हो गए, आपका फंक्शन, ब्रेन का फंक्शन जो है फिक्स हो गया है किसी एक ही तरीके पे, कोई भी समस्या आए बस आपका ध्यान एक ही तरीके पे जाता है, आप मल्टीपल सॉल्यूशन सोच ही नहीं पाते। बैकवर्ड स्ट्रेटजी तो होता है कि भाई आज जो समस्या है वो कहां से शुरू हुई होगी, वहां अपनी थिंकिंग को ले जाना, तो ये तो अच्छी बात है, पॉजिटिव है। रिस्पॉन्स सेट नेगेटिव है, है ना। इसके अलावा एनालॉजिकल थिंकिंग भी जो है वो यहां पॉजिटिव बात कहती है। One way of representing a problem it is called functional fixedness. चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो इसका आंसर रिस्पॉन्स सेट भी हो सकता है, बट ये प्रेजेंट की बात कर रहे हैं, रिप्रेजेंट किया है आपने प्रॉब्लम को, नहीं तो जो अगर रिस्पॉन्ड करने का तरीका हो तो रिस्पॉन्स सेट में भी बात सेम ही रहती है। दोनों ही आंसर यहाँ पे सही माने जा सकते थे। मेरे ख्याल में फंक्शनल फिक्सनेस जो है कंसिडर किया होगा यहाँ पे बोर्ड ने, उसका रीजन है क्योंकि ये प्रॉब्लम को रिप्रेजेंट करने के एक ही तरीके पे अटके हुए हैं। रिस्पॉन्स पे होते तो मेरे ख्याल में रिस्पॉन्स सेट के साथ जा सकते थे। क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा, क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा और जवाब दीजिएगा फटाफट से। थर्टी क्वेश्चंस करेंगे, थोड़ा सा आज हम स्पीड में करने वाले हैं। अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर एट की, तो ये कहता है कथन दिया हुआ है एक और उसका कारण दिया हुआ है। While teaching problem solving, teachers should discourage the children to think about their own thinking and focusing on how to learn. यानी बच्चे को प्रॉब्लम सॉल्विंग पढ़ा रहे हैं, हम सिखा रहे हैं कि कैसे समस्या का समाधान करते हैं। बच्चों को डिस्करेज किया जाना चाहिए अपनी थिंकिंग के बारे में, कैसे सीखते हैं वो इस बारे में सोचे ही ना कि उनका दिमाग कैसे वर्क करता है। तो ये तो नेगेटिव बात होगी ना, आप बच्चे को डिस्करेज कर रहे हैं तो हतोत्साहित कर रहे हैं कि वो कैसे सोचते हैं, इस पे ध्यान ही नहीं देना, तो समस्या समाधान होगा कहां से। Development of metacognitive abilities hinder problem solving. ये अपनी समस्या के बारे में, अपनी थिंकिंग के बारे में थिंकिंग, थिंकिंग अबाउट थिंकिंग या thinking about one's own thinking, metacognition है, जिसकी इन्होंने मना कर दिया जिसको कि मेटाकॉग्निशन तो अच्छी बात नहीं है। और ये कह रहे हैं कि डेवलपमेंट ऑफ मेटाकॉग्निशन एबिलिटीज जो है, मेटाकॉग्निटिव एबिलिटीज का विकसित होना समस्या बन जाएगी प्रॉब्लम सॉल्विंग में, जबकि हेल्प करेगी ये चीज तो आपको, अगर आप पहले से प्लान कर पाते हैं एग्जाम देख करके कि भाई मैं इसमें ये चीज करूंगा वो करूंगा, फिर रिफ्लेक्ट कर रहे हैं अपने एक्शंस पे, रिव्यू कर रहे हैं, अपने थिंकिंग के बारे में सोच रहे हैं, तो ये तो दोनों ही बातें क्या है, गलत हैं। डी ऑप्शन आप लोग दे भी रहे हैं सही उत्तर।
आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन पर। क्या कहता है भाई क्वेश्चन नंबर नाइन? देखिएगा, क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है, एक कथन है, अगेन असर्शन है, teachers should tell middle school students exactly in details what they have to do including what, how and when to learn. यानी टीचर्स को, शिक्षकों को मध्य विद्यालय के छात्रों को विस्तार से बताना चाहिए कि उन्हें क्या करना है, जिसमें क्या, कैसे और कब सीखना है। मतलब सब कुछ बता दे टीचर कि कैसे, कब, क्या करना है, बच्चा को अपने दिमाग लगाने का स्पेस छोड़ो ही मत। तो ये फॉल्स हो गया, क्योंकि अगर यहाँ पे ये हो सकता था कि वो अपनी लर्निंग स्ट्रेटजीज पे फोकस कर पाए, सोच पाए कब कहाँ कैसे कुछ करना है, प्लानिंग की बात होती तो यही बात सही हो जाती, लेकिन यहाँ पे एग्जैक्टली टीचर बता रहा है कि कैसे कब क्या कितना सीखना है, तो फिर तो बच्चे को एक्टिव रखने का, उसको डिस्कवरी करने का, इंक्वायरी का मौका ही नहीं दिया, सब कुछ पहले से ही फिक्स्ड है, तो फॉल्स हो गया ये। तो रीजन क्या है, middle school children do not have the capacity to self regulate their learning. Middle school के बच्चे मतलब छठी से आठवीं के बच्चे जो हैं वो अपनी थिंकिंग को रेगुलेट नहीं कर पाएंगे। तो एक छोटा सा बच्चा भी आके होमवर्क के बारे में खुद से सोच लेता है कितना बचा हुआ है, कितना करना है, और हम बच्चे को ऐसे इनकैपेबल मान करके नहीं छोड़ रहे हैं यहाँ पे, तो ये भी फॉल्स है। दोनों ही बातें गलत हैं, इसीलिए D option is the right answer, both A and R are false, दोनों ही गलत हैं। रीजन तो छोड़िए, दोनों में से कोई स्टेटमेंट भी अपने आप में ठीक नहीं है। क्वेश्चन नंबर टेन देखिएगा, ये क्या कहता है क्वेश्चन नंबर टेन? क्वेश्चन नंबर टेन कहता है thinking is, uh, thinking of ability as dash and failure as dash motivates the students to work harder by putting in more efforts. यानी योग्यता को क्या मान लेने से और असफलता को क्या मान ले, किस रूप में देखने से छात्रों को अधिक प्रयास करने में मेहनत मिलेगी, यानी बच्चों का मन करेगा ज्यादा मेहनत करने का। यदि हम योग्यता को कैसे देखते हैं, योग्यता समझ रहे हैं आप कि एबिलिटी, कि भाई या तो एबिलिटी फिक्स होती है या फिर इंक्रीमेंटल होती है, दो ही तरीके हो सकते हैं भाई, या तो फिक्स्ड है, किसी को जन्म से ही सब कुछ आता होगा, या फिर इंक्रीमेंट हो सकता है, सीख सकते हैं आप चीजें, तो इंक्रीमेंटल होती है, एबिलिटी फिक्स्ड नहीं मानी जाती। तो थिंकिंग ऑफ एबिलिटी हम क्या कहते हैं, इंक्रीमेंटल है, जिसमें बढ़ावा संभव है, अगर हम मेहनत करें तो इंक्रीमेंट संभव है, है ना। जैसे सैलरी में इंक्रीमेंट होता है लोगों की, तो उसी तरह से एबिलिटी में भी इंक्रीमेंट संभव है। तो एबिलिटी फिक्स्ड नहीं मानी जाती, ये एकदम खराब बिलीफ है, इंक्रीमेंटल मानी जाती है। और फेलियर एज ह्यूमिलिएटिंग, यानी फेलियर को यदि आप अपमानजनक मानने लगेंगे तो फिर आप आगे ट्राई नहीं करेंगे, तो ये तो मोटिवेटिंग नहीं हो सकता कि ह्यूमिलिएटिंग मान रहे हैं आप फेलियर को। ऐसा कौन व्यक्ति है जिसने कुछ भी सीखा है और कभी फेल ही नहीं हुआ, कभी गलती ही नहीं की, है ना। तो अपमानजनक नहीं होता फेलियर, प्रोसेस का हिस्सा है, पार्ट ऑफ द प्रोसेस है, है ना। क्या है, पार्ट ऑफ द प्रोसेस है। बात सही है या नहीं है? इससे मुझे किस्सा याद आ रहा है, बट आज मैं थोड़ा जल्दी के मूड में हूं। देखिए, incremental, thinking of ability as incremental, योग्यता को बढ़ा, जिसमें वृद्धि संभव है, योग्यता को बढ़ाया जा सकता है। Opportunity to learn and failure as opportunity to learn, यानी असफलता को आप सीखने के मौके के रूप में देख रहे हैं, सीखने का अवसर के रूप में देख रहे हैं कि कोई बात नहीं, फेल हुए तो अभी सीखना कुछ बाकी है, इसलिए असफलता मिली है क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमी रह गई है।
इतनी बात क्लियर है। अभी मेरा एक फ्रेंड है, उसका इस बार मेंस दिया, उसने इंटरव्यू दिया और फेल हो गया। पिछली बार भी उसने मेंस दिया था और इंटरव्यू तक नहीं जा पाया था, दो तीन बार मेंस वो लिख चुका है, पीसीएस में कहीं सेलेक्टेड है। तो मैं उसको यही पूछ रही थी कि क्या रहा या बात चल रही थी, तो ही सेड यार ये तो हिस्सा है प्रोसेस का, मतलब फेलियर क्या हुआ, ठीक है दुख होता है भाई आप वहां तक पहुंचे हो, लेकिन प्रोसेस का हिस्सा है। लर्निंग की प्रोसेस में या सक्सेस की प्रोसेस में फेलियर क्या हुआ, एक प्रोसेस का पार्ट हुआ। तो वही हम यहाँ पे मान करके चल रहे हैं कि पार्ट ऑफ द प्रोसेस है। ठीक, चलिए खैर आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 11 पे और समझते हैं कहानी है क्या। क्वेश्चन नंबर 11 कहता है which of the following factors influence learning, यानी कौन से कारक हैं जो सीखने को प्रभावित करते हैं। सीखने को प्रभावित लगभग दुनिया के सारे कारक करते हैं। बच्चे की आर्थिक स्थिति पे हम बहुत ज्यादा जोर नहीं देते, उसके अलावा सब कुछ ही जरूरी है। Socio cultural context of the student, जिस समाज और संस्कृति से बच्चा आता है वो भी सीखने को प्रभावित करता है, नेगेटिवली और पॉजिटिवली दोनों कर सकता है, वो आप पे डिपेंड करेगा कैसे उसको देखेंगे। एज जो है बच्चे की, ये हुआ एनवायरमेंटल फैक्टर। कल हम बात कर रहे थे ना, दो तरह के फैक्टर्स हैं, एक एनवायरमेंटल फैक्टर है, दूसरा पर्सनल फैक्टर्स हैं। पर्सनल फैक्टर बच्चे की एज बिल्कुल करेगा भाई, है ना, दो ही तरह के फैक्टर्स हैं जो प्रभावित करते हैं। Pedagogical strategies to teach a concept, teacher किस मेथड से पढ़ाता है, ये भी एनवायरमेंटल फैक्टर हो गया। Teachers beliefs about the students ability, यानी बच्चे की क्षमता के बारे में टीचर का क्या विचार है। भाई टीचर अगर आपको ये सोचता है कि आप तो निकम्मे हैं, आपसे तो कुछ होगा ही नहीं, आपके बस का ही नहीं है, तो बच्चे के सोच पे उसका प्रभाव पड़ता है, बच्चे की लर्निंग पे उसका प्रभाव पड़ता है, फिर वो उतने एफर्ट्स भी नहीं डालता। तो कुछ फैक्टर्स इसमें से एक फैक्टर है जो पर्सनल फैक्टर है, बाकी तीनों फैक्टर्स एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं, जिस एनवायरमेंट से आप आ रहे हैं, लेकिन चारों ही फैक्टर्स लर्निंग को प्रभावित करते हैं, इतनी बात पक्की है। तो D option is the right answer, first second third fourth तीनों ही सही हैं। ये कौन से लोग हैं जो अभी भी 17% लोग गलत उत्तर दे रहे हैं इतने आसान सवाल का। क्वेश्चन नंबर 12, इसी बात की हैरानी होती है, कई लोगों को लगता है अरे इतने आसान क्वेश्चन कर रहे हैं हम, और फिर उसके बाद पहले ही क्वेश्चन पे मैं देखती हूँ कि 30% से ज्यादा लोग नहीं है जो सही उत्तर दे पा रहे हैं, 70% लोग फेल हो रहे हैं। तो मुश्किल क्वेश्चन जो दो भी मुश्किल से आते हैं पेपर में, उसके चक्कर में हमारा ध्यान टॉपिक से हट जाता है और हम सोचते हैं बस कुछ मुश्किल करेंगे, सब कुछ हमें आसान लगता है, क्योंकि यहाँ कोई और करके समझा रहा है ना चीजें, तो ध्यान थोड़ा सा देना है इस चीज पे भी। A teacher should design and transact learning activities which are, यानी एक अध्यापिका को कैसे अधिगम क्रियाकलाप बनाने चाहिए और संपादित करने चाहिए, यानी कैसी लर्निंग एक्टिविटीज प्लान की जानी चाहिए जिनमें बच्चों को इन्वॉल्व कराया जाए। एब्स्ट्रैक्ट होनी चाहिए नहीं, बच्चों के लिए कॉन्क्रीट से शुरू करते हैं। अमूर्त चीजें वो हैं जो दिखती नहीं है या जो विचारों में है, कॉन्क्रीट वो है जिनको टच फील किया जा सकता है। इस पेन के बारे में अगर बच्चों को पता नहीं है तो मैं पेन के बारे में बस चर्चाएं करती जाऊं, उससे ज्यादा आसान तरीका क्या है, मैं एक पेन दिखा दूं, यानी ये कॉन्क्रीट फॉर्म हो गई। जब मैं इसके बारे में सिर्फ बात कर रही हूं तो वो कंपैरेटिवली एब्स्ट्रैक्ट हो गया। तो बच्चे को कॉन्क्रीट मटेरियल के थ्रू सिखाते हैं।
सही बात है अभिलाषा। चलिए, in sync with students interest, ये बात एकदम सही लग रही है कि एक्टिविटीज ऐसी डिजाइन करो जो बच्चे की रुचियों के अनुरूप हो, जिसमें बच्चे को इंटरेस्ट आ सके। अलग-अलग बच्चों के लिए अलग-अलग चीजें प्लान की जाएं टीचर के द्वारा, जिसमें उसकी, उनकी रुचि, उनकी उम्र के अनुसार, आपके एक्सपीरियंस के अनुसार आप ऐसी एक्टिविटीज प्लान कीजिए। एलियन हो, फॉरेन हो, जिनका कॉन्टेक्स्ट मतलब बच्चे, बच्चे के लिए वो फॉरेन है, वो चीज फॉरेन किसको कहते हैं हम, जहां हम गए नहीं है, हमारे पास बहुत ज्यादा डेटा नहीं है, हम बहुत जुड़े हुए नहीं है जहां से। एलियन कॉन्सेप्ट है, एलियन समझते हो ना, जादू आ गया कहीं से, ठीक। तो एलियन कॉन्सेप्ट है मतलब पता ही नहीं है जिसके बारे में ज्यादा, परिवेश से दूर की बात है, तो ये भी तरीका नहीं है, जिससे बच्चा जुड़ा हुआ ही नहीं है उसके बारे में क्या मजा आएगा उसको। Aimed at mere reproduction of previous knowledge, इसका ध्यान रखिएगा, जहां भी मियर रिप्रोडक्शन ऑफ नॉलेज लिखा हो मतलब रट्टा लगा के रिप्रोड्यूस करने की, लिख देने की बात हुई है, तो वो एक गलत बात हो गई। तो B option is the only right answer कि बच्चे जो हैं जहां बच्चों के इंटरेस्ट के साथ मैच होने वाली एक्टिविटी आपको करानी है। क्वेश्चन नंबर है 13, in order to maximise students engagement in learning process a teacher should, यानी आप एज अ टीचर चाहते हैं कि बच्चे ज्यादा से ज्यादा एंगेज हों, ज्यादा से ज्यादा इन्वॉल्व हों, सीखने में इंटरेस्ट लें, उनकी, उनका पार्टिसिपेशन बढ़े सीखने में। तो अधिगम प्रक्रिया में विद्यार्थियों की संलग्नता को अधिकाधिक करने के लिए अध्यापिका को क्या करना चाहिए? मिनिमाइज कर देंगे ऑटोनॉमी ऑफ स्टूडेंट्स, यानी बच्चों की इंडिपेंडेंस को खत्म कर दो, टीचर सेंटर्ड बना दो क्लासरूम को, बच्चे अपनी मर्जी से पानी तक ना पी पाए। तो ये तो नेगेटिव बात हो गई, इससे एंगेजमेंट बढ़ेगा नहीं, कम हो जाएगा। बच्चे आएंगे तो सही मजबूरी में अटेंडेंस की, बट सो जाएंगे या मतलब कुछ भी करेंगे, सीखेंगे नहीं उतने अच्छे से, क्योंकि आपने बच्चे को स्वतंत्रता देनी बंद कर दी। उसको अपनी मर्जी से वो जवाब नहीं दे सकता, अपनी इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग वो सीख नहीं पा रहा, उसकी फ्रीडम जीरो कर दिया आपने, मिनिमाइज कर दी बेसिकली। मैक्सिमाइज डिस्ट्रैक्शंस, यानी विकर्षणों को अधिकतम कर देना। बराबर में ढोल बज रहा है स्कूल में, है ना, कोई फोन चला रहा है अपना, टीचर खुद फोन में लगे हुए हैं, गाने बजा दिए हैं, या एनवायरमेंट ऐसा है जहां डिस्ट्रैक्शन बहुत है, सीट है जो हिलती रहती है हर टाइम, तो बच्चा कहां से वो ध्यान लगाएगा पढ़ाई पे। तो इससे भी कोई मैक्सिमम एंगेजमेंट नहीं बढ़ेगा, बल्कि घट जाएगा। मिनिमाइज इंडिविजुअल चॉइसेस, यानी व्यक्तिगत विकल्पों को न्यूनतम कर देना, यानी बच्चे की जो चॉइस है खुद की, हर एक बच्चे की अपनी कुछ चॉइसेस होंगी जिसमें उनका, उसका इंटरेस्ट होगा, उसको मिनिमम कर दिया, उसको कम कर दिया या खत्म कर दिया, तो इससे भी कोई एंगेजमेंट नहीं बढ़ेगा। Maximise authentic, authenticity of task, ये बात एकदम सही है कि कार्य की सत्यता को अधिगम, अधिकतम कर देना चाहिए। सत्यता क्या होती है? ऑथेंटिक टास्क का मतलब होता है वो टास्क जो एवरीडे लाइफ से जुड़ा हुआ हो बच्चे की, है ना, जो रियल लाइफ से जुड़ा हुआ हो, एवरीडे लाइफ से जुड़ा हुआ हो। जब आप इंग्लिश पढ़ा रहे हैं तो आप बच्चों को कहें कि बेटा सब्जी वाले भैया से आज एक बार इंग्लिश में बात करना है, या फिर कुछ भी हो सकता है ऐसा, कोई भी एक चीज हो सकती है कि रियल लाइफ में जहां पे वो उस चीज को यूज करे, तो एक ऐसा टास्क जो एवरीडे लाइफ से जुड़ा हुआ हो उसको ऑथेंटिक टास्क माना जाता है। तो D option is the right answer. यदि ऐसा होगा कि रियल लाइफ से जुड़ी हुई नॉलेज होगी तो अपने आप ही बच्चे मैक्सिमम इंटरेस्ट दिखाएंगे और एंगेजमेंट बढ़ जाएगा, क्लास में ज्यादा इन्वॉल्व होंगे। क्वेश्चन नंबर 14 देखिएगा एक बार, ये क्या कहता है क्वेश्चन नंबर 14? क्वेश्चन नंबर 14 कहता है आ जनरल स्ट्रेटजी, ध्यान से पढ़िएगा, ये कीवर्ड्स पे ध्यान दीजिए। जब स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन की बात हो स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन की बात हो तो आपको पता है आपको किसके साथ जाना है, एल्गोरिथम के साथ जाना है। जब रैंडम एक्टिविटीज को करने की बात हो तो ट्रायल एंड एरर, ठीक है ना। जब हम शॉर्ट फॉर्म में बनाने की बात करें तो वो निमोनिक्स हो जाता है, ठीक। That might lead to solution of a given problem is called, यानी एक सामान्य युक्ति, एक स्ट्रेटेजी, एक फंडा जो दी गई समस्या के समाधान तक पहुंचने में मददगार हो सकती है, माइट लीड टू सक्सेस या might lead to problem solving. Might lead का मतलब क्या, संभावना है, वो स्ट्रेटेजी आपने प्रीवियसली बहुत अपनाई है या फिर कहीं तो उसको यूज किया है, एक फंडा है जो काम कर जाता है या कर सकता है। रिमोट वाला एग्जाम्पल, क्या आपको पता है यार एक स्ट्रेटेजी है, बहुत बार काम कर जाती है, ऐसे ऐसे करेंगे चल जाएगा, क्या कहलाएगा, ह्यूरिस्टिक कहलाएगा ये। रिस्पॉन्स सेट तो फिक्स्ड तरीका होता है, इससे तो समस्या सॉल्व नहीं होती, इससे तो होगी ही नहीं। फंक्शनल फिक्सनेस भी क्या है, नेगेटिव तरीका है, ये ह्यूरिस्टिक है। ह्यूरिस्टिक बोले तो अनुमानी सोच है। रिस्पॉन्स सेट हमें मतलब आपकी प्रतिक्रिया जो सेट हो गई, आपको हर चीज पे एक ही प्रतिक्रिया को सेट कर लेना है। उसमें ना जो हम बात कर रहे थे बी और सी वाले क्वेश्चन में, उसमें आंसर जो है वो बी के साथ ही जाया जाएगा। रिस्पॉन्स सेट की भी संभावना वहां ना के बराबर ही है। उसका रीजन एक है कि मतलब जिस तरह से उन्होंने पूछा है कि उन्होंने फोकस किया है प्रेजेंट करने पे प्रॉब्लम को, जबकि रिस्पॉन्स देने में बात होती है तो रिस्पॉन्स सेट पे चला जाता है। कंसिडर स्टिल दोनों को किया जा सकता है क्योंकि दोनों ही प्रोसेस इन्वॉल्व होती है, बट इतना ज्यादा डीप में जाने की हमें जरूरत नहीं है। 44% लोग ए को कैसे जवाब दे रहे हैं, मैं समझ नहीं पा रही हूँ आपका ये थॉट प्रोसेस है। देख रहे हो कितनी कंफ्यूजन आपने भर ली है अपने दिमाग में। एक सामान्य युक्ति जो दी, आसान सवाल नहीं सॉल्व कर पा रहे हैं, एक सामान्य युक्ति जो दी गई समस्या के समाधान तक पहुंचने में मददगार हो। युक्ति, रिमोट ऐसे ऐसे करोगे चल जाएगा, ये आप कर चुके हो, रूल ऑफ थंब है ये, आपने बहुत बार ट्राई किया है, कभी ना कभी आपको पता है ये फंडा काम कर जाता है। ऐसे बहुत सारे जुगाड़ हैं जो हम यूज करते हैं दैनिक जीवन में। युक्ति जो समस्या तक पहुंचने में मददगार हो सकती है। अब युक्ति कोई 100% थोड़ी ना गारंटी दे सकती है, लेकिन सॉल्यूशन का प्रॉब्लम ढूंढ सकती है, संभावना है पूरी पूरी। इसको ह्यूरिस्टिक कहते हैं। क्या कहते हैं, ह्यूरिस्टिक कहते हैं। आपके घर में कुछ खराब हो गया, पिताजी पेचकस लेकर के लगे हुए हैं, तो वो स्क्रू ड्राइवर का यूज कर रहे हैं कुछ कुछ, क्योंकि उनको पता है उन्होंने पहले इस पे कुछ काम किया है, ऐसा फंडा ये काम कर सकता है। ये फंडा है, एक ट्रिक है, एक स्ट्रेटजी है, ह्यूरिस्टिक जिसको हम कह रहे हैं। ये कैसे हो सकता है इसका जवाब? न्यूमोनिक्स तो शॉर्ट तरीका होता है किसी चीज को दिमाग में रखने का, किसी फंडे को। न्यूमोनिक्स कोई ऐसी चीज नहीं है जिसको आप ऐसी ट्रिक कह दें कि जिससे तुरंत सॉल्व हो जाएगा कुछ प्रॉब्लम। याद रखने में वो हेल्प करते हैं ऑफकोर्स। क्वेश्चन नंबर 15 देखिएगा एक बार, क्वेश्चन नंबर 15 देखिएगा, ऑल्टरनेटिव कॉन्सेप्शंस या जिनको नाइव कॉन्सेप्शंस कहते हैं। Naive conceptions, alternative conceptions, misconceptions, यानी विद्यार्थियों द्वारा जो गृहीत वैकल्पिक अवधारणाएं वो बना लेते हैं वो कोई पर्पस सॉल्व नहीं करती, प्योरली इलॉजिकल होती है। हमने कल भी बात की थी, ये इलॉजिकल नहीं होती, बच्चे के अनुभव के आधार पे होती है कि वो ट्रेन से जा रहा था, उसने देखा पेड़ भी साथ चल रहे हैं, तो उसको लगता है कि यार पेड़ साथ ही चलते होंगे, जबकि साइंटिफिकली गलत है, लेकिन उसने अपने अनुभव के बेस पे तो बनाई है, तो प्योरली इलॉजिकल नहीं होती। ऐसा नहीं है कि कोई पर्पस सॉल्व नहीं करती, बच्चे के अनुभव से सीखने में मदद करती है।
बच्चे की नाइव थियरीज को रिप्रेजेंट करती है ये चीज, यानी उसके जो सहज सहज सिद्धांत हैं या ज्ञान को दर्शाती है कि वो इंट्यूटिवली कैसे चीजों को बिल्ड करता है अपने अनुभव के आधार पर, नेचुरली उसके अंदर से जो समस्या या जो कॉन्सेप्ट बनता है। पूरी तरह से इग्नोर करना कोई सॉल्यूशन नहीं है। C option is the right answer over here. आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 16 देखिएगा, लर्निंग इज यानी अधिगम क्या है। तो learning is significantly influenced by emotions, यानी संवेगों से महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित होती है। यानी जो हमारे इमोशंस हैं, अगर हम पॉजिटिव महसूस कर रहे हैं तो हमारी लर्निंग भी पॉजिटिव होगी, हमारा ध्यान सीखने की तरफ अच्छा होगा। बात तो सही है, पॉजिटिव है ये पूरा ऑप्शन ही। Not influenced by emotions, learning पे इमोशंस का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। यदि आप डरे हुए हैं, एंग्जाइटी में हैं, फियर में हैं, हो सकता है आप बहुत अच्छे से ना सीख पाए, ठीक है ना। Rarely influenced by social context, ऐसा नहीं है सामाजिक संदर्भ, जिस समाज जिस संस्कृति में आप रहते हैं उससे आपका अधिगम प्रभावित होता है। अगर आपको रामायण का एग्जाम्पल दिया जाए तो आप तुरंत समझ जाएंगे, आपको कोई दूसरी दुनिया के ग्रह का एग्जाम्पल दिया जाए जिसके बारे में आपको पता नहीं है, जिस ग्रंथ के बारे में आपको बिल्कुल आइडिया ही नहीं है, तो आप क्या करेंगे, शायद ना समझ पाए। तो इन्फ्लुएंस करता है जो सामाजिक संदर्भ है, जिस समाज जिस संस्कृति से आप आ रहे हैं वो। Not influenced by social context, again जो है दोनों ही बातें गलत हैं। रेयरली भी नहीं होता, सिग्निफिकेंटली इन्फ्लुएंस्ड होती है लर्निंग आपकी सामाजिक संदर्भ से, जिस समाज में जिस संस्कृति में आप रहते हैं, अधिगम काफी हद तक वहां से प्रभावित होता ही होता है। तो संवेगों से महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित होता है अधिगम की जो प्रक्रिया है वो आपके इमोशन से प्रभावित होती है। यदि आप पॉजिटिव इमोशंस फील कर रहे हैं तो आपकी लर्निंग भी अच्छे से होती है, और अगर आप मोटिवेटेड हैं तो लर्निंग अपने आप ही अच्छी होती है। क्वेश्चन नंबर 17 देखिएगा एक बार, क्या कहता है क्वेश्चन नंबर 17। एक कथन है और कारक है। कथन क्या है? A teacher should motivate students to learn for understanding the concept. यानी एक टीचर को क्या करना चाहिए, बच्चे को मोटिवेट करना चाहिए कि किसी कॉन्सेप्ट को वो सीखे, ठीक है ना। फिर अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ इसके रीजन की, तो learning is more effective and meaningful when it is mastery oriented, यानी कॉन्सेप्ट को सीखने पे जोर डाल रहे हैं हम। और लर्निंग तब ज्यादा अर्थपूर्ण होती है जब मास्टरी ओरिएंटेड होती है। मास्टरी ओरिएंटेड मतलब सब कुछ सीखना चाहता है बच्चा, learning for the sake of learning, reward के लिए, पैसे के लिए, पनिशमेंट से बचने के लिए, इन सब के लिए नहीं, मास्टरी के लिए, परफॉर्मेंस फर्स्ट आने के लिए नहीं, मास्टरी के लिए, फेलियर से बचने के लिए नहीं, मास्टरी के लिए, ठीक है ना। तो आपको देखना है दोनों ही बातें यहाँ एकदम सही हैं कि भाई कॉन्सेप्ट सीखने के लिए मोटिवेट करना चाहिए, क्यों, और मास्टरी लर्निंग से चीजें बेटर होती हैं। तो A option is the right answer, कोई भी नेगेटिव बात इनमें नहीं है। क्वेश्चन नंबर 18 देखिएगा एक बार, which of the following factor hinders learning among students, यानी सीखने में बाधा कौन सा एक तत्व है जो डालता है। पहला ऑप्शन है प्लेफुल इंटरेक्शन विद एनवायरनमेंट, वातावरण से स्वाभाविक या सहज पारस्परिक क्रिया यदि बच्चा करेगा, मजे में सीखेगा, अगर वातावरण के साथ मजे में इंटरेक्ट करेगा तो वो तो पॉजिटिव बात है, बाधा थोड़ी बनेगी, ये तो हेल्पफुल होगी लर्निंग में। बच्चा खुद को मोटिवेट करने की प्रैक्टिस जानता है, जब भी वो हतोत्साहित होता है वो खुद से बात करता है, मोटिवेटेड फील करता है, तो सेल्फ मोटिवेशन की प्रैक्टिस उसको आती है, चाहे वो एक गाना सुन के हो, किसी से बात करके हो, खुद से बात करके हो। ये भी लर्निंग में बढ़िया प्रभावी होती है कि आज चलो इतने नंबर नहीं आए इस सेट में, कल आ जाएंगे, आज थोड़ा और पढ़ लेती हूँ या पढ़ लेता हूँ, ये नहीं कि आज से पढ़ाई छोड़ दी।
Urge to know and discover, भाई जानने की जिसमें खोज करने की चाह होती है, जानने की चाह होती है, बोला भी जाता है ना जहां चाह वहां राह, तो यदि आपके अंदर वो चाह है जानने की, वो क्यूरियोसिटी, वो जिज्ञासा है, तो आप सीखेंगे, बेहतर सीखेंगे, ये भी आपकी लर्निंग की प्रोसेस में हेल्पफुल होगा। एक चीज जो हेल्पफुल नहीं होगी, जो हिंडर करेगी लर्निंग को, जो रुकावट बनेगी, जो बैरियर बनेगी, वो है रिजिड एंड इनफ्लेक्सिबल करिकुलम, के कठोर और अनम्य पाठ्यक्रम। ऐसा पाठ्यक्रम जो फ्लेक्सिबल ही नहीं है, जिसमें थोड़ा बहुत भी चेंज की गुंजाइश ही नहीं है, जो एकदम फिक्स्ड है, रोबोट बना देता है बच्चे को। तो D option is the right answer. Rigid तो वर्ड ही अपने आप में और इनफ्लेक्सिबिलिटी दोनों ही नेगेटिव वर्ड है पूरी पेडागॉजी के कॉन्टेक्स्ट में। क्वेश्चन नंबर 19 देखिएगा, being cognizant of one's own cognitive processes is referred to as dash, यानी अपनी स्वयं की संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं से अवगत होना क्या कहलाता है। कॉग्निजेंट है मतलब आप अवेयर हैं, अवेयर है मतलब जागरूक हैं, किसके लिए? अपने ही दिमाग की चल रही प्रोसेसेस के प्रति। दिमाग में क्या प्रोसेस चलती है? थिंकिंग चलती है, रीजनिंग चलती है दिमाग में, इमेजिनेशन चलती है दिमाग में, परसेप्शन बनाते हैं आपके पांच सेंसेस, आपको जो भी इंफॉर्मेशन आती है ब्रेन में उससे एक परसेप्शन क्रिएट करते हैं, मेमोरी के आधार पे आप सोच पाते हैं, है ना, रिफ्लेक्ट करते हैं, कोई अनुभव हुआ तो उस पर सोचते हैं कि यार तब ऐसा हुआ था तो क्यों हुआ था, क्या गलती की थी, क्या सही कर सकते थे। ये सारी जो हैं कॉग्निटिव प्रोसेसेस हैं। जब आप इन सारी कॉग्निटिव प्रोसेसेस के प्रति अवेयर होते हैं, यानी जब आप सोच पाते हैं, thinking about your own thinking, awareness about your own awareness, कि आप जो सोच रहे हैं वो क्यों सोच रहे हैं और ऐसे ये चीज कहां से आ रही है, तो ये मेटाकॉग्निटिव एबिलिटीज में आ जाता है, जिसको परासंज्ञान कहते हैं। यानी अब आप संज्ञान के परे जा रहे हैं, जो आपकी कॉग्निटिव थिंकिंग, थिंकिंग रीजनिंग, ये सारी जो कॉग्निटिव प्रोसेसेस हैं दिमाग वाली, इनके बियॉन्ड जा रहे हैं, इनके ऊपर भी आप अब सोच पाते हैं। डिलेड इमिटेशन तो वो सेंसरी मोटर में जो आता है कि आप जिसको डेफर्ड इमिटेशन कह देते हैं, अकोमोडेशन, मेमोराइजेशन का यहाँ कोई ताल्लुक एज सच नहीं है। मेटाकॉग्निशन से एक क्वेश्चन आता ही है, नोट्स में भी दे दिया है मैंने आपको, है ना। तो अगर हम मेटाकॉग्निशन की साइकिल की बात करें तो ये साइकिल है जो मेटाकॉग्निशन में फॉलो की जाती है, परासंज्ञान जिसको हम कहते हैं, है ना। परासंज्ञान क्या है भाई? अगर हम बात करें कि आपने कोई काम किया, फिर उसको असेस किया, आकलन किया उसका कि यार ये चीज सही की कि गलत की, फिर इवेल्युएट किया स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस को, आपके अंदर क्या स्ट्रेंथ है। मान लीजिए आपको एग्जाम देना है, आपने पेपर देके देखा, आपने देखा भाई 80 नंबर आ रहे हैं, नंबर तो कम से कम 90 आने चाहिए, मुझे तो 130 चाहिए। आकलन किया आपने उस टेस्ट को देने के बाद, इवेल्युएट किया आपकी क्या स्ट्रेंथ है, आपकी क्या वीकनेस है, किस एरिया में आप ज्यादा नंबर ला सकते हैं, किस में आप कम लेकर के आए हैं, कहाँ आपके पास कितना समय है, ठीक। प्लान द अप्रोच, अब आप प्लान कर रहे हैं कि ये वाला सब्जेक्ट मैं हिमांशी से पढ़ लूंगा, let's learn से देख लूंगा, नोट्स पढ़ लूंगा, प्रीवियस ईयर कर लूंगी, व्हाटएवर। अब आप प्लान कर रहे हैं आगे। फिर आप स्ट्रेटेजी जो भी आपने बनाई थी उसको अप्लाई भी कर रहे हैं, सिर्फ बना के नहीं छोड़ दिया कि लास्ट में मैराथन देख लेंगे बस हो जाएगा। अब जो भी आपने किया काम, अप्लाई जब किया आपने स्ट्रेटजीज, तो आप टाइम टाइम पे रिफ्लेक्ट भी करते हैं कि क्या मेरे नंबर जो 20 आ रहे थे पहले, अभी वो 25 आने शुरू हो गए, क्या मुझे कॉन्सेप्ट पहले से अच्छे से समझ में आना शुरू हो गया है। यानी खुद की ही मेंटल प्रोसेसेस पे आपका ध्यान है, बस इसी को मेटाकॉग्निशन कहते हैं, परासंज्ञान कहते हैं।
चलिए खैर आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे। देखिए तो ये कॉग्निशन एंड इमोशन वाले क्वेश्चन की जगह कई बार मेटाकॉग्निशन पूछ लेता है एक नंबर में। Dash motivate the learners to believe in themselves and work harder, यानी बच्चों को खुद में विश्वास रखने के लिए कौन सी एक चीज है जो मोटिवेट करती है और ज्यादा मेहनत करने के लिए कौन सी एक चीज है जो मोटिवेट करती है, बताइएगा फटाफट से। ctet 2022 में 129 आया है, cdp में उनतीस बटा तीस। मेरे माता पिता कोई नहीं है, मुझे फ्री में बैच भी मिला था आपका, thank you ma'am, thank you so much. क्या नाम है आपका? टुनू सिंह राजपूत, बहुत बढ़िया। आप मेल भी कीजिएगा, मैं कोशिश करूंगी कि आपके टच में रहा जाए, आप पढ़ रहे होंगे होपफुली बैच से अच्छे से। देखिएगा, शेम एंड होपलेसनेस, शर्मिंदगी और निराशा। शर्मिंदगी और निराशा से कौन ज्यादा मेहनत करता है भाई? कुछ ही लोग होंगे जिन पे नेगेटिव मोटिवेशन काम करती होगी, है ना। अदरवाइज ज्यादा शर्मिंदा अगर बच्चों को किया जाएगा, होपलेसनेस उसमें नजर आएगी कि तुम तो कुछ कर ही नहीं सकते, तो वो डिमोटिवेट हो जाएगा, आगे मेहनत नहीं करेगा, खुद में विश्वास करना तो छोड़ ही देगा। फियर, ये भी नेगेटिव इमोशन, नेगेटिव इमोशन से पॉजिटिव आउटकम नहीं आते। पॉजिटिव सोच करके ही काम किया जाए तभी तो पॉजिटिव आउटकम आएगा। View of ability as fixed and incontrollable, जिसने भी ये मान लिया कि एबिलिटी क्या है, एक एंटिटी है या फिक्स्ड है, मतलब क्षमता तो फिक्स्ड होती है, जिनके पास है उनके पास है, मैं क्या कर सकता हूँ, मैं तो हिंदी मीडियम से पढ़ा हूँ या मेरे अंदर तो इतनी ही बुद्धि है, मतलब खुद से ही शुरू हो जाता है। जबकि हमें पता है कि सर्वश्रेष्ठ मस्तिष्क का इस्तेमाल भी जिसने किया वो छह परसेंट, पांच परसेंट इस तरह के लेवल, मतलब हम अपने ब्रेन का मोर देन नाइन्टी परसेंट तो यूज ही नहीं कर पाते लाइफ में। उसके बाद भी हम क्या कहेंगे, एबिलिटी फिक्स्ड होती है, है ना, इनकंट्रोलेबल है, कंट्रोलेबल ही नहीं है, मेरा तो कोई इस पर कंट्रोल ही नहीं है। तो ये भी नेगेटिव बिलीफ हो गया। क्या बिलीव करे बच्चा कि वो मेहनत ज्यादा करे और मोटिवेटेड रहे। तो view of ability as incremental and controllable, यह मान्यता की क्षमता वार्धिक और नियंत्रणीय है। यार मैं एबिलिटी को इंक्रीज कर सकता हूं मेहनत करके, मैं कुछ भी सीख सकता हूं, ये बिलीफ अगर किसी के अंदर है। और कंट्रोलेबल है यानी मेरे एक्शंस, मेरी मेहनत तो मेरे कंट्रोल में है। तो ये क्या हुआ, डी ऑप्शन यहाँ पे पॉजिटिव बात है जिससे बच्चा ज्यादा मेहनत करने के लिए मोटिवेट होगा। क्वेश्चन नंबर 21 देखिए, या आप भी इस बारे में सोचेंगे तो आपको भी सही मेहनत करने का मन कर जाएगा। क्वेश्चन नंबर 21 देखिएगा, the teacher conducts some activities aiming to evoke previous knowledge of students at the starting of teaching learning process. यानी शिक्षक छात्रों को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया शुरू कराते समय उनके पूर्व ज्ञान का आकलन करने की कोशिश में है, है ना, या पूर्व ज्ञान को जगाने की कोशिश में कि उनको जो पहले से आता है उससे कनेक्ट करने की कोशिश में, आह्वान करने के लिए कुछ गतिविधियां करवाती है ताकि बच्चे जो भी ओल्ड नॉलेज उस कॉन्सेप्ट के बारे में उनके दिमाग में है वो रिविजिट हो जाए या रिवाइज हो जाए। ठीक है, which of the following is not correct, कौन सी एक बात सही नहीं है इस संदर्भ में। पहला ऑप्शन है they helps in building connections of knowledge, यानी ऐसा करने से कनेक्शन बनता है नॉलेज के बीच, यानी जो प्रीवियस नॉलेज था उसको जगा दिया टीचर ने और जो नया सीखने वाले हैं वो दोनों के बीच में कनेक्शन बन जाएगा। अगर भूल भी गए थे तब भी प्रीवियस नॉलेज को कनेक्ट करा दिया। कितनी बार हम रिपीट करते रहते हैं एक टॉपिक को, उसका रीजन है कि चीजें आपको याद रहे।
पॉजिटिव बात है। They are waste of time, waste of time and resource नहीं होता। रिवीजन कभी भी या पूर्व ज्ञान से नए ज्ञान को जोड़ना या पूर्व ज्ञान को दोबारा से अपने दिमाग में लेकर के आना, जिंदा करना, वो एक पॉजिटिव बात है, टाइम वेस्ट नहीं है वो, उससे कॉन्सेप्ट और मजबूत बनेगा आगे आने वाला। They are not helpful in making the learning process effective, ऐसा नहीं है, जो प्रीवियस नॉलेज होती है वो हमेशा न्यू नॉलेज को सीखने में मदद करती है। They are positive and psychological initiative to prepare the students for learning, यानी ये अधिगम के लिए तैयार करने की एक सकारात्मक और मनोवैज्ञानिक पहल है कि पहले हम नई क्लास, हर दिन जब क्लास शुरू होती है थोड़ा सा रिकैप्चुलेट कर लेते हैं या प्रीवियस नॉलेज के बारे में सोच लेते हैं कि इसके बारे में आपको क्या पता है, जो भी कॉन्सेप्ट हम पढ़ने जा रहे हैं। तो फर्स्ट और फोर्थ सही है, सेकंड थर्ड नेगेटिव है। फर्स्ट और फोर्थ जो है A option is the right answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकेंड देखिए एक बार क्या कहते हैं इसको। A teacher can help the students cope with anxiety, यानी एक शिक्षक छात्रों को चिंता से निपटने में कैसे मदद कर सकता है। अब कई लोग होंगे ना जो टीचर का काम क्या मानते हैं, सिर्फ पढ़ाओ और चले जाओ। टीचर क्या है, एक मोटिवेटर भी है, फिलोसोफर भी है, गाइड भी है, फ्रेंड भी है सबसे पहले। तो अब टीचर को मदद करनी है बच्चे को कोप करने में एंजाइटी से, यानी बच्चे में दुश्चिंता है, चिंता है जो उसके अंदर भरी हुई है और उसके साथ वो कैसे डील करे, इस चीज में टीचर को हेल्प करनी है, कैसे करे। By giving them severe punishment, punishment किसी चीज का कोई इलाज नहीं, इलाज नहीं है, रिवॉर्ड्स कोई इफेक्टिव वेज नहीं है। आजकल हम ना तो रिवॉर्ड पे ना पनिशमेंट पे, आजकल का जो हम एजुकेशन सिस्टम या फिलोसफी या स्कूल ऑफ थॉट फॉलो करते हैं, रचनावाद, कंस्ट्रक्टिविज्म, ना तो वो रिवॉर्ड पे ज्यादा ध्यान देता ना वो पनिशमेंट पे ज्यादा ध्यान देता। वो मास्टरी पे ध्यान देगा, वो अर्थपूर्ण अधिगम मीनिंगफुल लर्निंग पे ध्यान देगा, प्रॉब्लम सॉल्विंग पे ध्यान देगा, है ना, सीखने के लिए सीखने पे ध्यान देगा कि सीखते कैसे हैं। By telling them to do repeated practice through recall, ये पुराने तरीके थे जब हम रट्टा लगवाते रहते थे, बार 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 सेम चीज को प्रैक्टिस करते रहो करते रहो, रट जाएगी दिमाग में। By talking to them about their feelings and helping them, भाई एंजाइटी जो है वो कैसे डील करेगा बच्चा जब तक आप उससे बात नहीं कर रहे हैं कि वो महसूस कैसा करता है, है ना, और उसको फिर जूझने में आप मदद कर पाएंगे उनसे उनकी भावनाओं के बारे में बात करके कि कैसा वो महसूस करता है, उसके क्या कारण हो सकते हैं, पिताजी या माताजी से भी उसके बारे में बात करनी है तो करें, और उनको उससे जूझने में मदद करके। तो कोप करने का ये एंजाइटी को एक तरीका है कि बच्चे से बात की जाए, उसके इमोशंस से को जाना जाए, क्योंकि इमोशंस क्या है उसकी लर्निंग पे प्रभाव डालेंगे, कॉग्निशन को इन्फ्लुएंस करेंगे। तो D option is the right answer. Question number twenty three देखिएगा एक बार क्या कहते हैं। कहता है कि how can teachers encourage children to become intrinsically motivated learners, यानी आंतरिक रूप से अभिप्रेरित हो बच्चा। हमारा एजुकेशन सिस्टम अभी आज के समय में क्या कोशिश कर रहा है या क्या फॉलो करने की हम कोशिश कर रहे हैं कि बच्चा आंतरिक रूप से अभिप्रेरित हो। दो प्रकार की अभिप्रेरणा है, दो प्रकार की मोटिवेशन है। एक है इंटरनल मोटिवेशन जिसके रीजंस अंदर होते हैं, दूसरी है एक्सटर्नल मोटिवेशन जिसके रीजंस बाहर होते हैं, पैसा, Name, fame, money, whatever, reasons बाहर हैं। इंटरनल क्या हो सकते हैं? आपका इंटरेस्ट है किसी चीज में, आपको मास्टरी हासिल करने का मन करता है, है ना, आपके अपने रीजंस, आपको मजा आता है किसी चीज में, इसलिए आप उसको करते हैं। पैसा आएगा ठीक है, बहुत अच्छी बात है, नहीं आएगा तब भी आप करते रहेंगे, कुछ और ढूंढ लेंगे पैसे के लिए। मतलब बेसिकली इंट्रिंसिकली मोटिवेशन क्या है, इंट्रिंसिकली मोटिवेटेड होगा बच्चा तो वो इंटरेस्ट की चीज में काम करेगा फिर, और उसमें वो अच्छा कर पाएगा, ज्यादा संभावना है। तो हम यहाँ देखेंगे कि कैसे इंट्रिंसिकली मोटिवेट करें। प्रेज करके हाई अचीवर्स को, जो ज्यादा नंबर लेके आते हैं सिर्फ उनको प्रेज कर दो, तो ज्यादा नंबर तो एक्सटर्नल रीजन है, आप ज्यादा नंबर को प्रेज कर रहे हो, बच्चे को थोड़ी प्रेज कर रहे हो, तो इंटरनल मोटिवेशन कहां से आएगी इसमें, है ना। मैम ये सेकंड पेपर के सब्जेक्ट हैं क्या? नहीं, ये पेपर वन में और पेपर टू दोनों में cdp में आते हैं ये टॉपिक्स। पेपर टू के लिए भी उतने ही एप्लीकेबल हैं वो जितने पेपर वन के लिए। सोशल साइंस के लिए आपको एसएसटी पढ़नी चाहिए, एनसीईआरटी की सिक्स टू एट्थ की, उसके अलावा सारे सब्जेक्ट्स आपके हो जाएंगे इधर। उसके अलावा तीन ही सब्जेक्ट हैं, cdp है, हिंदी, इंग्लिश, पेडागॉजी है, वो सब मैं करा ही दूंगी। अगर पेपर टू की बात करो, पेपर वन में हम ईवीएस और मैथ्स भी कर लेंगे साथ में। पनिश करके कोई तरीका नहीं है। Promoting them to copy, copy करके कौन सी अंदर से आंतरिक अभिप्रेरणा जागेगी भाई? By inculcating a sense of joy in learning, जब उनको मजा आएगा सीखने में, आनंद की भावना पैदा होगी, जब इंटरेस्ट आएगा तो क्या करेंगे, अपने आप सीखेंगे। देखो कभी भी इंट्रिंसिक मोटिवेशन को बढ़ावा देना है तो रीजन बाहर नहीं होना चाहिए कि ज्यादा नंबर वाले को आप बढ़ावा दे दो, कॉपी करना, लो अचीवर, रीजन अंदर ही होगा उसमें कि आपको सीखने में मजा आता है, उस चीज को बढ़ावा दें या लर्निंग को इंटरेस्टिंग बना पाए। क्वेश्चन नंबर 24 देखिएगा, ये क्या कहता है भाई? ये कहता है when Zafar asked his middle school students, Zafar एक टीचर हैं, today what did you learn about how, today what do you learn about and how you learn, मतलब क्या सीखा आपने, किस बारे में सीखा आज और कैसे सीखा। जब टीचर ने ये पूछा तो वो क्या एनकरेज करने की कोशिश कर रहे हैं बच्चों में, क्या प्रोत्साहित करने की कोशिश कर रहे हैं। कंडीशनिंग है ये, कंडीशनिंग में तो सेम चीज रिपीट होती है, आदत डलवाई जाती है, ये नकल भी नहीं है। मेमोराइजेशन एंड रिकॉल, कि बच्चा मेमोराइज करेगा और रिकॉल करेगा, लेकिन सिर्फ रिकॉल थोड़ी करेगा, बच्चा अपनी प्रोसेस भी बताएगा, बच्चा रिफ्लेक्ट करेगा पहले तो। रट, रटा थोड़ी है उसने कि आज मैंने क्या क्या सीखा, first step, second step, third step, जो भी पूरे दिन की प्रोसेस हुई होगी। जैसे मैं अपने भाई से बहुत बार पूछती हूँ कि अच्छा भाई आज कौन से कौन सा पीरियड था स्कूल में, कई बार जब मिलता है वो स्कूल के बाद तो वो बताएगा, फिर मैंने कहा अच्छा फर्स्ट पीरियड ये था, फिर उसमें क्या हुआ था, फिर सेकंड में क्या हुआ था, अच्छा लंच में क्या किया था। अब उसका दिमाग वो रट्टे थोड़ी लगा के आया था उसके कि मेमोराइजेशन एंड रिकॉल, बस नंबर थोड़ी याद किया था जिसको रिकॉल करके बता देना है। अब उसको दिमाग पे जोर डाल के रिफ्लेक्ट करना पड़ेगा, उसको रिफ्लेक्ट करना पड़ेगा कि आज दिन में हुआ क्या क्या था, फिर मैंने सीखा क्या उससे, फिर टीचर ने क्या बताया था, मुझे क्या समझ आया था। मतलब मेटा कॉग्निशन लगेगा, उसमें कॉग्निटिव एबिलिटीज कई सारी लगेंगी, चाहे वो मेमोरी हो, चाहे वो आपका थिंकिंग हो, रीजनिंग हो, और उसके भी बियॉन्ड ये सब जो हुआ उसके ऊपर वो रिफ्लेक्ट भी कर पाएगा, कि प्रकाश डाल पाएगा कि आज हुआ क्या था। तो थिंकिंग अबाउट थिंकिंग है ना, थिंकिंग जो की है उस पर भी थिंकिंग हो रही है, तो ये अभी संज्ञान हो गया, जिसको हम परासंज्ञान भी कह देते हैं, मेटा कॉग्निशन। रिफ्लेक्ट किया, रिव्यू किया, रिविजिट किया, जो भी चीजें हुई और उसके बारे में आप बता रहे हैं, तो आप मेटा कॉग्निशन को एनकरेज कर रहे हैं।
ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 25 देखिएगा एक बार। क्वेश्चन नंबर 25 क्या कहता है? असर्शन एक कथन है और एक उसका कारण है, पहचानना है कि सही है कि नहीं है। A teacher shares with her students how to approach a problem by going through all the steps of problem solving. यानी कैसे एक प्रॉब्लम को अप्रोच करते हैं स्टेप्स फॉलो करके समस्या समाधान के। चलो ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो पॉजिटिव बात हो गई, ट्रू है, अपने आप में गलत नहीं है, बच्चे के हित में है। रीजन क्या है? Think aloud demonstration to students is an effective teaching strategy. यानी अपनी सोचकर बोलकर विद्यार्थियों के साथ साझा करना एक प्रभावी शिक्षण कार्यनीति है। यानी जब आपने बोल करके ही तो साझा किया ना, साझा करती है टीचर, ऊपर लिखा हुआ है किस तरह समस्या समाधान किया जा सकता है, सभी चरणों का पालन करके इस पे अपनी विचारों को साझा किया टीचर ने। और ये जो साझा करना है, अपनी सोच को बोलकर विद्यार्थियों के साथ साझा करना एक अच्छा, अच्छी तकनीक है, जिसमें आप बच्चों के साथ चर्चा भी कर रहे हैं, बच्चे भी एक्टिव हैं और आप डिस्कशन भी कर ले रहे हैं। तो दोनों बातें पॉजिटिव हैं, both A and R are true and R is the correct explanation of A. आगे बढ़ेंगे, दोनों में से कुछ भी गलत नहीं है और दोनों एक दूसरे के बारे में सही हैं। क्वेश्चन नंबर 26 देखिएगा, ये क्या कहता है? असर्शन एक कथन है और उसका कारण है। A child's emotional state affects her performance in school. यानी एक बच्ची की सं-, संवेगात्मक मनोस्थिति स्कूल में उसके प्रदर्शन को प्रभावित करती है। यानी वो इमोशनली कैसा महसूस करती है, घर में रात दिन झगड़े होते हैं या बहुत ही खुशनुमा माहौल है जहां उसको सीखने का मौका दिया जाता है, छुट्टियों में उसको घुमा दिया जाता है, थोड़ा कुछ कुछ, मतलब बच्चे के जो अनुभव हैं उसका जो इमोशनल स्टेट है, मतलब करंट इमोशनल स्टेट क्या है, बहुत डरी हुई रहती है, खुश रहती है, नॉर्मल रहती है, एंग्शियस रहती है, मतलब इमोशनल स्टेट, इमोशंस जो है बच्चे के, वो उसकी परफॉर्मेंस को स्कूल में वो कितने अच्छे से सीखेगी, वो कितने अच्छे से किसी चीज को कर पाएगी, उसका कॉन्फिडेंस प्रभावित करेगा। बिल्कुल सही बात है, इमोशंस लर्निंग को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं। कोई कह रहा है इक्कीसवें सवाल में गलत पूछा है, देख लेंगे रीना उसको एक बार, ठीक है ना। तो ये बात एकदम ट्रू है, सही बात है, तो प्रभावित करते हैं भाई। Cognition and emotions are inter related, ये बात भी एकदम सही है कि इमोशनल स्टेट इसलिए प्रभावित करता है क्योंकि दिमाग परफॉर्मेंस को क्यों प्रभावित करेगा, क्योंकि परफॉर्मेंस कहां से आती है, कॉग्निशन से। तो और इमोशंस क्या है, इमोशंस, तो cognition and emotions inter related है, इसलिए ये चीज प्रभावित करेगी एक दोनों एक दूसरे को। तो A option is the right answer, आसान सा सवाल है। क्वेश्चन नंबर 27 देखिए, तीन सवाल और हैं, उसके बाद किसी को 21 में डाउट है वो करेंगे। लर्निंग क्या है, पैसिव है, पैसिव नहीं हो सकती, सिर्फ पर्सनल फैक्टर से इन्फ्लुएंस होगी कि बच्चे की एज, उसका इंटरेस्ट, उसका एप्टीट्यूड नहीं यार, एनवायरमेंटल भी जरूरी है। Occurs independent of socio cultural context. अब कई लोग जल्दबाजी में इसको बिना पढ़े लगा देंगे कि ये तो सी ऑप्शन है, ये तो डी ऑप्शन है। देखो सी पे कितनी तेजी से आप लोगों ने 90% सबसे पहले सी लगा रहे हैं और फिर कहते हैं मुश्किल क्वेश्चन कराओ। क्वेश्चन इसी लेवल के आते हैं, स्टैंडर्ड क्वेश्चंस हैं जो स्टैंडर्डाइज टेस्ट ctet बनाता है, सीबीएसई बना के देता है, है ना।
कर दी गड़बड़ आपने, तालियां बजा दो अपने लिए, बहुत बढ़िया। उम्मीद नहीं थी ऐसी कि कल से अब तक हम काफ़ी क्वेश्चंस कर चुके हैं। देखो पढ़ के समझना ज़रूरी है, हम लोग क्या है जल्दी में बहुत हैं जवाब देने की, उस चक्कर में आंसर फिर गलत होता है, है ना। हमें एक क्वेश्चन दिखता है और उसको फटाक से बस जवाब देना, इस बात पे ध्यान है हमारा। हमने कॉन्सेप्ट क्या पढ़ा है उस पर ध्यान नहीं है, दो सेकंड एक्स्ट्रा लेके कर दो आंसर, है ना। अकर्स इंडिपेंडेंट, इंटरडिपेंडेंट नहीं कहा, इंटर रिलेटेड नहीं कहा, कह रहे हैं कि लर्निंग जो है वो स्वतंत्र होती है सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य से, जबकि हम ये जन्म से पढ़ते आ रहे हैं, ctet की पढ़ाई जब से शुरू की है हमने, कि वाइगोत्स्की भी कह रहे हैं कि जिस समाज जिस संस्कृति में रहते हैं हमारी लर्निंग उससे प्रभावित होती है, रिलेटेड होती है, इंपैक्टफुल होती है, इन्फ्लुएंस्ड होती है। और ये कह रहे हैं कि जो लर्निंग है वो तो इंडिपेंडेंट होती है सोशियो कल्चरल एस्पेक्ट के, मतलब जिस समाज जिस संस्कृति से आप आ रहे हैं उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता आपके अधिगम पे। गलत हो गया ना। सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ से स्वतंत्र होता है अधिगम, नहीं हो सकता भाई। मैं जिस समाज जिस संस्कृति जिस बैकग्राउंड से आ रही हूँ उससे डिफरेंट नहीं हो जाएगा, मेरी लाइफ से आपको जोड़ना पड़ेगा तब जाकर के मुझे समझ आएगी कोई चीज। लर्निंग अलग नहीं हो सकती सोशियो कल्चरल एस्पेक्ट से, इंडिपेंडेंट लिखा हुआ है इन्होंने। जल्दीबाजी में सिर्फ शुरू के तीन शब्द पढ़ के फटाक से आंसर नहीं करना, समझ पा रहे हो ना। तो learning is a process of only recall and reproduction of information, ये भी बात जो है गलत है कि सिर्फ रिप्रोडक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन का ही यहाँ पे सही होगा। अब मैं समझ गई, आपको लगा बेटा बी तो ऑप्शन हो नहीं सकता, डी जो है नेगेटिव लग रहा है इसमें। खैर आप लोग अभी भी बहुत सारे लोग गलत उत्तर दे रहे हैं। देखो इससे तो बेटर ऑप्शन, ये पर्सनल फैक्टर बी कब गलत लगाया था, जब दिमाग में ये था कि यार एनवायरमेंटल का भी ऑप्शन कहीं आएगा, जब ऑप्शन में एनवायरमेंटल का ऑप्शन ही नहीं आया तो फिर तो ये बात अपने आप में गलत थोड़ी है कि learning is influenced by personal factors, तो बी ही सही हो गया ना। व्यक्तिगत कारकों से प्रभावित होती है अधिगम। अधिगम जो है कि बच्चे की एज, उसका इंटरेस्ट, उसका एप्टीट्यूड, मतलब उसकी रुचि किसमें है, उसकी उम्र क्या है, है ना, उसका इंटेलिजेंस का स्तर क्या है, तो पर्सनल फैक्टर्स प्रभावित तो करते ही हैं लर्निंग को। बस यहाँ पे मैंने ये गलत क्यों कहा था, क्योंकि मुझे ये था कि आगे कहीं ऑप्शन आएगा जहां पे ये लिखा होगा कि लर्निंग पर्सनल और एनवायरमेंटल दोनों फैक्टर्स से इन्फ्लुएंस्ड होती है। यहाँ पे ओनली नहीं लिखा कि is influenced only by personal factors, ये गलत तब सौ परसेंट हो जाता यदि सिर्फ ओनली लिखा होता, या फिर ऑप्शंस बाकी ऐसे होते कि जिसमें कोई एक ऑप्शन ऐसा होता कि पर्सनल एंड एनवायरमेंटल दोनों ही फैक्टर्स, बोथ, तो learning is influenced by both personal and environmental factors. कल एक क्वेश्चन किया था ना हमने ऐसा, तो ऐसा यहाँ पे लिखा नहीं है। और ये तो कभी सही नहीं हो सकता कि सोशियो कल्चरल एस्पेक्ट से इंडिपेंडेंट हो जाएगी लर्निंग, वो तो संभव नहीं है, किसी भी दुनिया की जगह पे संभव नहीं है कि जिस समाज जिस संस्कृति से जिस रियल लाइफ से आप आ रहे हैं उससे अलग कर दें आप लर्निंग को।
ठीक है ना। तो सी तो सपने में भी सही नहीं हो सकता था, ओनली रिकॉल भी सही नहीं होगा कि सिर्फ रिकॉल कर लिया, पैसिव हो नहीं सकती। तो सिर्फ एक ही ऑप्शन हमारे पास पॉजिटिव बचा है जो काफी हद तक ठीक है, वो है व्यक्तिगत कारकों से प्रभावित होती है, यानी जो मेरे पर्सनल फैक्टर्स है, मेरी एज है, मेरा इंटेलिजेंस का स्तर है, मेरा एप्टीट्यूड है, मेरा एटीट्यूड है, उन सबसे प्रभावित होगी, मेरा इंटरेस्ट है जिस चीज में। तो B option is the only right answer, C तो सही सपने में भी नहीं हो सकता भाई। क्वेश्चन नंबर 28 देखिए, आपको कॉन्फिडेंट रहना है यार। देखो क्वेश्चन नंबर 28 देखिए, students with which of the following belief will be encouraged to learn and have a better performance in class, यानी किस प्रकार की मान्यता रखने वाले विद्यार्थी कक्षा में सीखने की ओर उन्मुख होंगे व बेहतर प्रदर्शन करेंगे। यानी कैसा बिलीफ, कैसा मेंटल मेंटेलिटी कैसी होनी चाहिए बच्चे की, कैसा मेंटल सेट होना चाहिए जो वो क्या माने तो वो अच्छा प्रदर्शन करेगा क्लासरूम में। कोई कह रहा है मैंने सही किया था, हाँ आपको कंफ्यूज किया जाएगा, अगर मैं भी करूं तब भी नहीं होना है, क्योंकि वो चीज तो एकदम सर्वविदित कह लो या सबको ही पता होनी चाहिए ये चीज कि भाई पर्सनल फैक्टर्स खत्म थोड़ी हो सकते हैं और बाकी ऑप्शन सारे नेगेटिव हैं, तो बचा क्या फिर। मैंने सही किया था, बहुत बढ़िया विनीता, बी ऑप्शन आपके लिए एक पुरस्कार बनवाएंगे हम जल्दी ही। देखिए, one can not change one's inborn abilities at all, ये मान करके तो फिर लर्निंग अच्छी नहीं होनी कि आपने ये कह लिया मेरी जन्मजात योग्यताओं को तो मैं बदल ही नहीं सकता, जबकि आपको एबिलिटी को ये मानना है कि मैं मेहनत करके सीख सकता हूँ। Effort can influence one's learning and performance, यानी मेहनत से खुद के सीखने व प्रदर्शन में बदलाव किया जा सकता है। आज आप 20 नंबर ला रहे हैं, कल आप 30 ला पाएंगे यदि आप मेहनत करके एफर्ट करके सीख पाए किसी चीज को। पॉजिटिव बिलीफ है ये। Getting good marks is a matter of luck, सिर्फ लक से आते हैं। आधी दुनिया इसी बात में विश्वास करती है। आप देखेंगे लोगों को, वो कहेंगे अगर कोई अच्छा कर रहा है जीवन में, सक्सेसफुल है तो भी वो लक से है, है ना, वो कहीं कोई एग्जाम क्लियर कर पा रहा है तो भी लक से है, कुछ और किया है उसने तो भी लक से है। मतलब जो भी अच्छा हो रहा है लोगों की जिंदगी में और जो भी बुरा हो रहा है बहुत केसेस में, सब क्या मान लेते हैं भाई लक का खेल है सारा, जो कि कुछ परसेंट में भी होता भी होगा, बट क्या अगर ये चीज एग्जिस्ट भी करती है तो आपके हाथ में है नहीं है। तो यहां हम एफर्ट पे फोकस करते हैं बच्चे के, लक पे नहीं करते हैं। कोई भी कुछ भी अच्छा कर रहा है तो मेहनत जरूर रही होगी, है ना, और सही दिशा में मेहनत रही होगी, जिसको हम कई बार लक बोल देते हैं। One who has not succeeded previously will not succeed in future as well, यानी जो एक बार सफल नहीं हुआ है, जो आज तक सफल नहीं हुआ, वो कभी सफल नहीं हो सकता, ऐसा कहीं लिखा नहीं है। यदि वो सही दिशा में मेहनत करे तो। इसी को लर्नेड हेल्पलेसनेस कहते हैं, जिसपे हम कल बात कर रहे थे। तो मेहनत से खुद के सीखने और प्रदर्शन में बदलाव लाया जा सकता है। B option is the right answer. Question number 29 देखिए, ये क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर 29 है, teachers can encourage students to become mastery oriented learners. तीन तरह की ओरिएंटेशन पे बात की थी। एक था मास्टरी ओरिएंटेशन, जिसमें आप एक्सेलेंस के पीछे भागते हैं, सफलता झक मार के आपके पीछे आती है, थ्री इडियट वाला डायलॉग, कि आप सीखने पे फोकस करते हैं कि आपको एक एक कॉन्सेप्ट पता हो, नंबर अपने आप आ जाएंगे। दूसरा है परफॉर्मेंस ओरिएंटेशन, यानी जहां सिर्फ नंबर आने चाहिए, चाहे रट के लाओ कैसे भी करो, चतुर रामलिंगम बन जाओ किसके, थ्री इडियट के।
तीसरा है फेलियर अवॉइडेंस, वो जो राजू रस्तोगी था ना आपका थ्री इडियट में, कि जिसको किसी भी तरह से पास होना था बस, कि फेलियर से बच जाएं, तो तीनों में से बेस्ट होता है मास्टरी ओरिएंटेशन, कि आपका ध्यान सीखने पे है, नंबर पे नहीं है, फेल होने पे पास होने पे नहीं है, सारा फोकस। जो रणछोड़ दास उसमें एग्जाम्पल रहा, यानी आमिर खान का जो कैरेक्टर है। Over emphasising scoring high marks, यानी हाई मार्क्स पे फोकस तो परफॉर्मेंस ओरिएंटेशन हो गया, ये मास्टरी ओरिएंटेशन थोड़ी रहा, है ना। जैसे आप जिन एग्जाम्स में बैठते हैं वहां भी परफॉर्मेंस ओरिएंटेशन में बहुत फोकस है। ये एक हार्श रियलिटी है कि अगर आप मेरिट में आना चाहते हैं तो आपको उतने नंबर लाने पड़ेंगे। लेकिन अगर हम उसको मास्टरी के साथ भी जोड़ दें कि उस सिलेबस को हम थोड़ा सा अच्छे से पढ़ लें, तो वो नंबर भी लाना हमारे लिए कंपेरेटिवली ईजी हो सकता है। हालांकि हमारा सिस्टम जो है अभी भी पता नहीं किस, किस हद तक तैयार है मास्टरी के लिए। Encouraging children to win all competitions, अब कॉम्पिटिशन्स जीतना कोई मास्टरी ओरिएंटेशन तो नहीं होगी। Inculcating love and joy in the process of learning, ये मास्टरी ओरिएंटेशन है कि आप सीखने की प्रक्रिया में आनंद व खुशी की अनुभूति महसूस करा रहे हैं बच्चे को, मतलब उसको मजा आ रहा है सीखने में, तो वो सब कुछ सीखेगा उस कॉन्सेप्ट के बारे में, मास्टरी हासिल करेगा, पीएचडी कर लेगा कल को उसका मन करेगा। Inculcating fear and stress to avoid failure, इससे तो भाई परफॉर्मेंस ओरिएंटेशन या फेलियर अवॉइडेंस वाला गोल आएगा। मास्टरी के लिए तो आपके अंदर जॉय आ गया सीखने को लेकर के, तो आप मास्टरी हासिल करेंगे उस चीज पे। आज के लिए आखिरी सवाल, और फिर हम ट्वेंटी फर्स्ट को भी देख लेंगे एक बार, नॉट पूछा था ऐसा कोई कह रहा है। Which of the following strategies will help children या स्टूडेंट्स टू लर्न मीनिंगफुली, यानी कि अर्थपूर्ण ढंग से सीखने के लिए कौन सी स्ट्रेटजी बेहतर होगी। इकतीसवां सवाल बीएस में मैंने एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा डाला था क्योंकि उस थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन में जो भी आपने दो दिन में किया है वो सब कुछ इंक्लूडेड है, है ना। बहुत ही सिंपल तरीके से आप समझ पाएंगे उसको। कोई कह रहा है पीएचडी कैसे करें, अरे यार वो एग्जाम्पल दे रही थी मैं, जरूरी नहीं है फिर आप पीएचडी ही करें, बिना पीएचडी के लिए भी आपका पढ़ने का मन कर सकता है, तो वो मास्टरी ओरिएंटेशन में आ जाएगा। हाँ <laughs> तालिब कह रहे हैं कि सब एकदम पलटी मार जाते हो आप लोग, जैसे ही आपको पता चलता है ये वाला आंसर नहीं होगा। तो स्ट्रेटजीज कौन सी सही होंगी जो बच्चे को अर्थपूर्ण ढंग से सीखने में मदद करेंगे, जो रियल लाइफ से जुड़ी हुई हो, पहले ही ऑप्शन में है। भाई अर्थपूर्ण कब होती है कोई भी चीज, मैं हमेशा यही बात कहती हूँ, जब आपके जीवन से जुड़ जाती है। जिस चीज का आपके जीवन से जुड़े हुए का कोई महत्व ही नहीं है, आपके अनुभव में है ही नहीं, आप रिलेट ही नहीं कर पा रहे, तो वो मीनिंगफुल नहीं होगा, उसको आपको रटना पड़ेगा, फिर समझ में कहां से आएगा, है ना। Focusing only on teaching for students to get good marks, ये मीनिंगफुल कैसे होगी, रोट लर्निंग हो जाएगी ये तो। रिपीटेटिव ड्रिल, इसमें भी रट्टा लगाना हो जाएगा, दो एकम दो, दो दूनी चार। Lots of information same time पे याद रख पाना, तो ये भी रटना है। ये रोट लर्निंग के उदाहरण है, सिर्फ एक ही मीनिंगफुल लर्निंग का उदाहरण है, A option. Question number thirty first और देख लो एक बार, इसमें सब कुछ ही इंक्लूडेड है। ये पूरे जो दस नंबर है और उससे पहले के अगर वाइगोत्स्की पे आ जाए, इन सबके चार पांच नंबर अगर आप देखेंगे। In a socio constructivist classroom, socio constructivist classroom क्या होती है, सामाजिक रचनावादी कक्षा कक्ष, जिसको कौन बात करेगा, वाइगोत्स्की बात करेंगे। और रचनावाद के अंदर तो वाइगोत्स्की आते हैं, यानी बच्चे को एक्टिव रखना तो पहली शर्त है रचनावाद में, है ना? और यही आपके पूरे एग्जाम का जो सार है वो एक ही वर्ड है जो मैं बार बार कहती हूँ। अगर बस आप इतना देख लें कि बच्चा सबसे ज्यादा एक्टिव कहाँ है तो आपकी आधी समस्याएं खत्म हो जाएंगी, है ना। Metacognitive abilities, metacognitive abilities, संज्ञान का प्रयोग बिल्कुल माना जाएगा कि बच्चा अवेयर हो, थिंकिंग अबाउट थिंकिंग, ये सारी चीजें, क्योंकि कॉग्निटिव डेवलपमेंट की तो थियरी है सोशियो कंस्ट्रक्टिविज्म जो है। सेल्फ रेगुलेशन, खुद को डायरेक्शन दे पाए, रेगुलेट कर पाए, सही दिशा में ले जाए, बच्चा एक्टिव है यहाँ पे भी, यहाँ पे भी। क्रिटिकल थिंकिंग, हर दिशा में हर पक्ष पे सोच पाए, जस्ट मान ना ले किसी भी कंक्लूजन पे पहुंचने से पहले। प्रॉब्लम सॉल्विंग, समस्या का समाधान करता बन पाए, इंडिपेंडेंटली एक्टिव है यहाँ पे भी। मीनिंगलेस ड्रिल एंड रिहर्सल, जिसका कोई मीनिंग नहीं पता, बस बार बार छह बार दस बार लिख दो, उस चीज को रिपीट कर दो, यही तो देखते आए ना हम सिस्टम में, तो ये खराब तरीका है। 75% लोग सी दे रहे हैं जो कि सही है, फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ। कई लोगों को तो ये लगता है जहां चार पांच ऑप्शन दिए हो ना, एक भी ऑप्शन छोड़ो मत, सारे के सारे अगर ऑप्शन इंक्लूड करने को मिल रहे हैं तो लगा दो, जो होगा देखा जाएगा। तो भाई ये तो साफ साफ लिखा हुआ था, मीनिंगलेस ड्रिल नहीं चाहिए, मीनिंगफुल एक ड्रिल भी हो सकती है जिसमें कोई मीनिंग हो, रिहर्सल भी हो सकता है, बस रट्टा लगवाना है यहाँ तो। तो प्रॉब्लम सॉल्विंग जो इस टॉपिक में था, critical thinking, self regulation, metacognition, सब कुछ इंक्लूड हो गया जो भी हमने अब तक पढ़ा था। ये सारी चीजें जो हैं बच्चों को एक्टिवली सीखने में मदद करती हैं और ये सारे टॉपिक्स कहीं ना कहीं कंस्ट्रक्टिविज्म से ही जुड़े हुए हैं, चाहे वो चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन हो, प्रॉब्लम सॉल्विंग हो, थिंकिंग हो, एरर्स हो, है ना, हम इसी को सेंटर में रखते हैं। Question number twenty out of thirty one कितने ठीक हुए वो आप कमेंट करके बताएंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में किसी को तो डाउट था, मैंने शायद वो गलत पढ़ लिया होगा, कह रहे थे नॉट लिखा हुआ था उसमें, एक बार चेक कर लेते हैं। हाँ देखिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन एक बार फिर से सॉल्व करके देखो। The teacher conduct some activities, कुछ एक्टिविटीज टीचर ने कंडक्ट की जिससे प्रीवियस नॉलेज जागृत हो रही है बच्चे की। Which of the following is not correct, कौन सी बात सही नहीं है प्रीवियस नॉलेज को जागृत करने के कॉन्टेक्स्ट में। They helps in building connection, बिल्कुल सही बात है, कनेक्शन बिल्ड होता है। वेस्ट ऑफ टाइम नहीं। They are not helpful in making learning process effective, ये बात भी गलत है, दोनों बातें गलत है, यही चाहिए हमको। They are positive and psychological initiative to prepare the students for learning. तो गलत क्या है, गलत है सिर्फ दो बातें, वो है सेकंड और थर्ड, और सेकंड और थर्ड है हमारे यहाँ डी ऑप्शन में। यही तो क्या होगा, या हो सकता है नीचे मार्क करने में गलती कर दी हो, फर्स्ट सेकंड चूज कर लिया हो, है ना। तो आंसर लेकिन इसका सही बताया था, बस मार्क गलत किया होगा, तो इसको भी ध्यान रखिएगा, आप लोग भी ऐसी गलती कर सकते हैं पेपर में, है ना। तो सेकंड और थर्ड सही है, यानी आ, यह सम, समय और संसाधन की बर्बादी है, ये कहना एकदम गलत है कि पूर्व ज्ञान को मत जिंदा करो। यह शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को प्रभावी बनाने में सहायक नहीं है, ये भी गलत है। जो गलत है वही सही है, क्योंकि पूछा ही गलत है। तो सेकंड थर्ड जो है यहाँ सही उत्तर हो जाएगा, क्योंकि बाकी दोनों बातें जो है वो सही हैं। तो होपफुली आपको नजर ना लगे कोई अगर। अच्छा धन्यवाद जी। बाकी देखिएगा आज थोड़ी टायर्डनेस।